BPSC 132 BA first year IGNOU, ठीक है, बीएजी स्टूडेंट वाले जो बच्चे रहेंगे, भारतीय सरकार और राजनीति, ये जो आपकी बुक है, पूरी बुक मैं एक ही क्लास में या एक ही वीडियो में पढ़ाने जा रहा हूँ। और इसी को अगर आप, आप पूरा सुन लेंगे या देख लेंगे तो आपको सारी चीज़ें फुल, फुल बुक, पूरी बुक एक ही में बता रहा हूँ। और इसको सुनने के बाद आप जा कर के अच्छे से एग्जाम को लिख सकते हैं, बाकी आपको कहीं कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए इस बुक को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो अगर आप देख रहे हैं BPSC 132 ये आपकी बुक का नाम है, अ, कोड है, बुक का नाम है भारतीय सरकार और राजनीति। यानी हम यहाँ पर इंडिया की बात करेंगे, यानी भारत में सरकार कैसी है और यहाँ पर राजनीति कैसे होती है, यानी हम गवर्नमेंट के बारे में बात करेंगे और यहाँ की पॉलिटिक्स को देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले देखिएगा यहाँ पर अगर मैं इनके चैप्टरों की बात करूँ तो अगर आप देखोगे तो लगभग इस बुक में 15 चैप्टर दिए गए हैं, ठीक है। और 15 चैप्टर एक एक चैप्टर करके मैं सारी चीज़ें बताऊंगा और शॉर्ट में बताऊंगा, ठीक है। उन्हीं उन्हीं चीज़ों को आपको समझना है, ठीक है। हमारा पहला चैप्टर क्या है, उदारवाद, ठीक है। और जितने भी लोग हैं ध्यान से सुनिएगा, मैं बता देता हूँ आखिर उदारवाद चीज़ क्या है, होता क्या है, ठीक है। देखो भाई, उदारवाद का मतलब होता है कि बेसिकली अगर हम उद-, हम उदारवाद की बात करते हैं तो उदारवाद में क्या होता है कि नागरिकों को ज़्यादा से ज़्यादा अधिकार दिए जाते हैं, यानी नागरिकों की स्वतंत्रता ज़्यादा होती है, यानी और जो सरकार होती है या राज्य होता है वह कम से कम शासन करता है, ठीक है। अगर मैं बात करूं जैसे मैकियावेली हैं, ठीक है, थॉमस होब हैं, ठीक है, उसी के पास अगर मैं और कुछ विचारकों की बात करूं, जॉन लॉक हैं, ठीक है, ये सारे उदारवाद के थिंकर हैं, जॉन स्टुअर्ट मिल हैं, मैंने सारे नाम बता दिए। देखो एक चीज़ मैं बता दूं, ठीक है, तो उदारवादी जो विचारक हैं वो सभी लोग इसी बात को कहते हैं कि नागरिकों को ज़्यादा से ज़्यादा स्वतंत्रता राज दे, यानी जो हमारा नागरिक है उसको सु-, खुली स्वतंत्रता मिले, वो व्यापार कर सके, कुछ भी अगर उसको करना है तो सारे काम कर सकता है। एक हिसाब से अगर मैं बोलूं तो जो प्राइवेट चीज़ों को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा देने की बात करते हैं, यानी सरकार अपने अंडर में कम से कम चीज़ों का करे, यानी सरकार नागरिक को फु-, खुली, खुली छूट दे दे, नागरिक अपना स्वयं विकास। देखो उदारवाद के जितने थिंकर हैं वो कहते हैं कि जो मनुष्य है ना उसमें विवेक है, बुद्धि है, प्राणी जो है विवेकशील है, वो अपना बुद्धि या दिमाग है, माइंड है, वो अपना विकास स्वयं कर लेगा। राज्य को नागरिकों के लिए किसी प्रकार की चिंता करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। राज्य को सिर्फ नागरिकों की सुरक्षा करनी चाहिए, नागरिकों किसकी, नागरिक की संपत्ति की सुरक्षा करे और देश की संपत्ति की सुरक्षा करे, और ना, अ, नागरिकों को पूरी तरीके से स्वतंत्र-, स्वतंत्रता देने की बात करते हैं उदारवादी जितने भी विचारक हैं। यानी कह सकते हो कि सरकार कम से कम शासन करे और नागरिकों की स्वतंत्रता ज़्यादा से ज़्यादा हो। उदारवादी यही बात कहते हैं कि जो स्टेट है या जो राज्य है वो नागरिकों पर कम से कम अधिकार लगाए, कम से कम कानून लगाए, कम से कम शासन करे। एग्जाम्पल बताऊं, जैसे मान लीजिए भाई किसी को कंपनी खोलनी है तो आज आप लोग इंडिया में देखते होंगे अगर किसी को कंपनी खोलना है तो दुनिया भर का साइन करवाना पड़ता है, फलाने का कराओ फलाने का करवाओ। आदमी कंपनी खोलते खोलते पता नहीं कितने साइन। आप लोगों ने कहा किसी को स्कूल खोलना, किसी को कुछ भी खोलना, तुम लोग देखते हो जो पैसा वाला आदमी है वही काम करवा पाता। भाई जिसकी पैसा है, जिसकी पहुंच है, वो तो स्कूल भी खोल लेता, कॉलेज भी खोल लेता, कंपनी भी खोल लेता है, ठीक है। लेकिन आप सबको पता कि कागजी कार्रवाई बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। तो उदारवादी विचारक कहते हैं कि नागरिकों को स्टेट स्वतंत्रता प्रदान करे, नागरिक स्वतंत्र रूप से कोई भी काम करे। खास तौर से बात की जाती जैसे हेल्थ सेक्टर हो, एजुकेशन सेक्टर हो या कोई और सेक्टर हो, वहां पर नागरिक स्वतंत्र रूप से कार्य करे, सरकार कम से कम हस्तक्षेप करे। जैसे आप लोग इंडिया में देखते हो ना, सरकार अस्पताल भी चलाती है, सरकार रेल भी चलाती है, सरकार स्कूल भी चलाती है, यानी हमारा जो राज्य है आप लोग देखें कि हर काम सरकार करती है। तो उदारवादी विचारक इस कहते हैं कि सरकार काम ना करे, सरकार सिर्फ देश की सुरक्षा कर दे, बाहरी आक्रमण से सुरक्षा कर दे, और कहते हैं कि सरकार सिर्फ इतना काम करे कि देश में माहौल खराब ना हो, नागरिक की संपत्ति बनी रहे, लेकिन किसी प्रकार के अन्य काम ना करे, यानी जनहित के काम सरकार ना करे, यानी सरकार अस्पताल ना चलाए, सरकार हॉस्पिटल ना चलाए, यानी इसको नागरिकों के हवाले कर दो, नागरिक स्वयं अपना विकास कर लेगा। क्योंकि नागरिक क्या है, उसके पास दिमाग है, बुद्धि है, माइंड है, अपना विकास वो स्वयं कर लेगा। जितने भी उदारवादी थिंकर है, ये भैया अमेरिका की थ्योरी है, अमेरिका पूंजीवादी देश है, पूंजीवाद के समर्थन में उदारवाद आया था और उदारवाद पैसे वालों की थ्योरी है। कहता है कि सरकार कम से कम शासन करे, नागरिक को खुला छोड़ दो, नागरिक कुछ भी करता रहे, सरकार सिर्फ देश की सुरक्षा करे और नागरिक के जान माल की या उसकी संपत्ति की सुरक्षा करे, नागरिक अपना विकास स्वयं कर लेगा, सरकार को कुछ करने की जरूरत नहीं है। खास तौर से अगर मैं इसमें थिंकर की बात करूं, जो जो ये सारे अंग्रेज हैं, कौन कौन है, अगर मैं बात करूं जैसे थॉमस होब है, थॉमस होब सबसे पहले आया था, ये कहता है कि राज्य है ना, राज्य बहुत शक्तिशाली हो गया, राज्य बहुत पावरफुल है, इसलिए राज्य बहुत काम ना करे, सिर्फ वो सुरक्षा करे, क्योंकि राज्य अगर बहुत पावरफुल हो जाएगा तो नागरिकों के अधिकारों का हनन होगा, ठीक है। उसी के बाद एक बहुत बड़े थिंकर हैं जिनका नाम अगर मैं, आप मैं इनका नाम बता देता हूं, क्योंकि ये अगर देखोगे तो उदारवादी में काफी इनका बड़ा रोल है, जॉन लॉक का। जॉन लॉक कहता है कि राज्य को लेकर के तो उदारवादी थ्योरी कहता है कि ये कहता है कि राज्य सिर्फ कम से कम नागरिकों में, क्योंकि जॉन लॉक कहता है कि भाई जो नागरिक है वो तो उसमें बुद्धि है, दिमाग है, खुला माइंड है, वो स्वतंत्र रूप से विचरण कर सकता है, कहीं पर आ जा सकता है, अपना विकास वो स्वयं कर लेगा, राज्य को कुछ करने की जरूरत नहीं है, स्टेट कुछ ना करे, सरकार कुछ ना करे, प्राणी को भैया, यानी कह सकते हो एक लाइन में अगर बोलूं तो उदारवादी विचारक कहते हैं कि सरकार कम से कम शासन करे, नागरिकों की ज्यादा से ज्यादा स्वतंत्रता देने की बातें जो करते हैं वो सारे उदारवादी विचारक हैं। नाम अगर देखोगे थॉमस होब है, जॉन लॉक हैं, जॉन स्टुअर्ट मिल हैं, ये दो तीन थिंकर हैं, ठीक है, पूरे यूरोपियन थ्योरी है और ये पूंजीवाद को सपोर्ट करते हैं, पैसा वालों को सपोर्ट करते हैं। आज लोग, आप सब लोग देखते हो ना, हमारे देश में क्या हो रहा, हर काम है रेलवे प्राइवेट कर दे रहे हैं, हर काम को प्राइवेट कर दे रहे हैं, आप सब देखते हो हमारे देश में ना। तो भैया प्राइवेटेशन को, प्राइवेट चीजों को बढ़ावा देने को कहते हैं उदारवादी थ्योरी है। यानी नागरिकों, यानी जो भी काम है सबको यानी इंडिपेंडेंट, यानी एक किसी आदमी को दे दे, सरकार कम से कम काम करे। जैसे आप हमारे देश में देखते हैं सरकार अस्पताल भी चलाती है, सरकार बस भी चला रही है, सरकार ट्रेन भी चला रही है, सरकार स्कूल भी चला रही है। तो जहां पर उदारवाद होता है ना, या जहां पर उदारवादी विचारधारा तेज होती है ना, वहां पर सरकार ये सब नहीं करती है। ना तो सरकारी स्कूल होगा, ना तो सरकारी वरकारी कुछ नहीं होता, सिर्फ सरकार देश की सुरक्षा करती है और नागरिक की जान माल की सुरक्षा करती है। जैसे अमेरिका, अमेरिका में तुम्हें पता होगा, अमेरिका में क्या होता पता, वहां पर कुछ भी किसी को काम करना, आदमी स्वतंत्र है, कुछ भी कर सकता है, कोई स्कूल खोले, कोई कॉलेज खोले, कोई यानी वहां पर सरकार देश की सुरक्षा करती है। ये पूंजीवाद के सपोर्टर हैं जितने भी उदारवादी थिंकर हैं भैया, ये पूंजीवाद के सपोर्टर हैं। अगर मैं थॉमस होब्स की बात करूं, जॉन लॉक की बात करूं या जॉन स्टुअर्ट मिल की बात करूं, ये सारे उदारवादी हैं और ये पूंजीवाद को सपोर्ट करते हैं। कहते हैं राज्य कम से कम शासन करे और नागरिकों की ज्यादा से ज्यादा स्वतंत्रता देने की बात करते हैं। यही मूलतः उदारवाद की थ्योरी है, ठीक है। पहले चैप्टर में पूरा यही है और इसी हिसाब से आपको एग्जाम में लिख करके भी आना है। एग्जाम्पल भी मैंने थोड़े बहुत आपको बता दिए ताकि आपको पूरा चैप्टर अच्छे से समझ में आ जाए। मैंने थिंकरों का नाम भी बता दिया, थॉमस होब्स हैं, जॉन लॉक हैं, जॉन स्टुअर्ट मिल हैं, ये सारे उदारवादी विचारक हैं, ठीक है। देखिएगा अब हमारा क्या है next chapter, chapter number second क्या है, मार्क्सवाद, ठीक है।
सर मार्क्सवाद क्लियर नहीं हुआ ढंग से।
क्या करें हैं अवधारणा। देखो मार्क्सवाद की अगर मैं बात करूं तो इसमें कार्ल मार्क्स बहुत इंपॉर्टेंट है। मार्क्सवाद की जो विचारधारा है वो कार्ल मार्क्स के द्वारा पूरी दुनिया में फैली है। कार्ल मार्क्स का नाम याद रखना, ठीक है। कार्ल मार्क्स कहते हैं कि आधुनिक राज्य पूंजीपतियों के हाथ का खिलौना है और मजदूरों का शोषण। भैया कार्ल मार्क्स कहता है कि जो राज्य है ये पूंजीपतियों के साथ खड़ा है, यानी कह सकते हैं जो पूंजीपति हैं, जो अमीर आदमी है, उनके साथ खड़ा है, यानी राज्य उन्हीं के साथ खड़ा होता है और उनके हाथ का खिलौना बन गया। आप सबको पता हो कि जिसके पास भैया पैसा होता है उसी की सरकार भी सुनती है, उसी का शासन प्रशासन भी सुनता है, उसी का कोर्ट कचहरी भी सुनता है। गरीब आदमी की कौन सुनता, मजदूर की कौन सुनता। तो कार्ल मार्क्स कह रहे हैं कि जो राज्य है वो सिर्फ पूंजीपति के हाथ का खिलौना है और राज्य एक प्रकार से मजदूरों के लिए उनका शोषण करता है, ठीक है। जब तक राज्य रहेगा तब तक मजदूर का शोषण, यानी करें कि जब तक राज्य रहेगा तब तक जो मजदूर आदमी उसका शोषण होता रहेगा, क्योंकि राज्य मूलतः पैसे वाले के साथ, अमीर आदमी के साथ खड़ा होता है, ये कार्ल मार्क्स कह रहे हैं, ठीक है। मजदूर गठित होकर के क्रांति के जरिए कह रहे हैं कि अगर मजदूर एक इकट्ठा हो जाए और क्रांति कर दे, आंदोलन कर दे और राज्य को जब हटा देगा तो क्या होगा, राज्य समाप्त हो जाएगा। और इस क्या होगा कि जब राज्य नहीं रहेगा तो क्या होगा, तो ना तो कोई भाई बलशाली आदमी है ना तो पैसा वाला, सभी बराबर होंगे और कोई किसी का शोषण नहीं करेगा, ठीक है। मूलतः मार्क्सवाद की थ्योरी, यानी कह सकते हो कि मार्क्सवाद जो है वह राज्य को लेकर के, यानी राज्य को क्या मानता है, शोषणकारी, यानी राज्य क्या है, राज्य शोषण करता किसका, मजदूरों का, कह सकते हो किसानों का या कृषकों का क्या करता है, राज्य शोषण करता है, क्योंकि राज्य पूंजीवाद के साथ खड़ा है, पैसा वाला आदमी के साथ खड़ा भैया, ठीक है। कार्ल मार्क्स कह रहे हैं, ये कार्ल मार्क्स की यही थ्योरी है, ठीक है। और कार्ल मार्क्स कहते हैं कि हे मजदूरों तुम इकट्ठा हो जाओ, क्योंकि कहते हैं कि पूंजीपति लोग हैं, जो पैसा वाला आदमी है ना, मुट्ठी भरा है, थोड़ा सा आदमी है, बहुत ज़्यादा है नहीं, वह पै अरे बड़े बड़े आदमी जैसे हम अपने देश में देखो अंबानी अडानी जो बहुत पैसे वाले आदमी थोड़े हैं, जनता तो बहुत ज़्यादा है ना। तो कार्ल मार्क्स यही कह रहे हैं कि हे मजदूरों तुम संख्या में ज़्यादा हो और इकट्ठा हो जाओ और क्रांति कर दो, ठीक है। और क्रांति करने के बाद आपको क्या करना है कि क्रांति करने के बाद ये जो पूंजीपति हैं, ये जो इनका जो आधिपत्य राज्य पर हो गया है, इनका जो पूरा कंट्रोल है, इनके हाथ का खिलौना जो राज्य बन गया है, इनको हटा दो। और जब भाई पूंजीपति नहीं रहेगा, सब मजदूर मजदूर, एक बात बताओ, अगर सब एक सब मजदूर मजदूर ही बचेगा तो ना उसमें कोई अमीर है ना गरीब है ना कोई छोटा बड़ा है, वहाँ पर कोई किसी का शोषण नहीं करेगा। यानी कार्ल मार्क्स अगर देखोगे तो राज्य की जो विचारधारा है, राज्य को शोषणकारी मानता है, ठीक है। और कहता कि राज्य जो है वो तो शक्तिशाली लोगों के साथ खड़ा होता है और राज्य एक प्रकार से शक्तिशाली लोग, राज्य में शक्तिशाली लोगों का वर्चस्व रहता है, जिसके कारण शक्तिशाली लोग राज्य की समझ कह रहे हैं कि जो शक्तिशाली आदमी होता है उसका प्रभुत्व रहता है और सारी चीजों का इस्तेमाल शक्तिशाली आदमी करता है। आप सबको तो वैसे भी पता होगा ना, जिस जो जिसके पास पैसा है उसकी सब सुनते हैं। वैसे भी आप दे, हम अपने देश में तो देखते हो क्या होता है, जिसके पास पैसा है वो तो भाई कोर्ट कचहरी भी लड़ लेता है, मुकदमा भी लड़ लेता है, उसकी हर आदमी सुनता है। वैसे भी आप समाज में निकल जाओ बाहर, जिसके पास पैसा ना उसी की सब सुनते हैं, गरीब आदमी कोई नहीं सुनता। तो वही कार्ल मार्क्स कह रहे हैं कि भाई जो शक्तिशाली लोग हैं इन्हीं का वर्चस्व हो गया है राज्य में, और सारी चीज़ों का जो भी संपत्ति है इसका पूरा प्रयोग कौन करता है, शक्तिशाली लोग कर रहे हैं, ठीक है। मार्क्स इस बात से स्पष्ट है कि राज्य के अंतर्गत विकास का मार्ग अपने आप निश्चित होता है, परंतु समाज में धनी और गरीब दोनों वर्गों के शोषण के कारण आप करें कि जो यहाँ समाज में कि जो धनी वर्ग है, जो गरीब वर्ग है, धनी वर्ग ने क्या कर दिया, गरीब वर्ग का या जो किसान वर्ग उसका शोषण कर दिया है, ठीक है। राज्य गरीब के पक्ष में नहीं है। क्या कहता है कार्ल मार्क्स, कहता है कि जो राज्य है वो गरीब, गरीब आदमी का सपोर्ट नहीं करता। अरे तुम सब लोग वैसे भी देखते हो, गरीब आदमी का, गरीब आदमी का तो पुलिस सपोर्ट करती है, ना तो समाज सपोर्ट करता है, ना तो कोई करता है। किसी किसी को तो न्याय मिल जाता होगा, लेकिन ज़्यादातर लोगों को आप लोग देखते होंगे ना, किसी का मुकदमा चल रहा है, मुकदमा चल रहा है, देखते नहीं कितने लोग फांसी लगा लेते हैं, उनको न्याय नहीं मिलता, ठीक है। भाई अपने देश में देखते होगे ना, जिसके पास पैसा है उसी के सब सुनते हैं। तो यानी कार्ल मार्क्स कह रहे हैं भाई कि जो राज्य है यह गरीब गरीब का समर्थन नहीं करता, अमीरों के पक्ष में है। यानी क्या है, राज्य अमीरों का सपोर्ट करता है, गरीब का तो सपोर्ट ही नहीं करता है, ठीक है, अमीर के सपोर्ट में। अमीर वर्ग लोग राज्य रूपी सहारा, धन का सहारा लेकर के शोषण करें कि जो अमीर आदमी होता ना, ये पैसे का सहारा लेकर के आ, क्या करते हैं, गरीबों का शोषण करते हैं, ठीक है। शोषण की प्रक्रिया के कारण करें कि इतना ज़्यादा शोषण हो रहा है कि पूंजी जो पैसा है, आप लोग देखते होंगे ना, जो अमीर है तो अमीर अमीर होते चले जा रहे हैं, गरीब गरीब होता चला जा रहा। आप अपने देश में भी देखते होंगे ना कि आ, आ, कोरोना में देखा होगा ना, जो अमीर लोग थे उनकी संपत्ति दिन प्रतिदिन बढ़ रही थी, जो कोरोना में गरीब आदमी था उसके पास खाने को दाना नहीं था। तो भाई कार्ल मार्क्स भी वही कह रहे हैं कि जो जो शोषण होता है, यानी कह सकते हैं पैसे के जरिए जो शोषण हो रहा है, पूरा पैसा जो है वो पूंजीपति को फायदा होता है, जिसके चलते एक दिन दिनों दिन जो अमीर है अमीर होता जा रहा है और गरीब गरीब होते जा रहे हैं। आप लोग वैसे भी सुने होंगे कि अमीर अमीर होते जा रहे हैं, गरीब गरीब होते जा रहे हैं। तो कार्ल मार्क्स या मार्क्सवाद की थ्योरी कहती है कि राज्य शोषणकारी है, राज्य सिर्फ पूंजीपति के सपोर्ट में है, जो उद्योगपति है, जो पैसे वाले लोग हैं, इनके सपोर्ट में खड़ा है। गरीब आदमी का समर्थन राज्य नहीं करता, गरीब आदमी का सपोर्ट राज्य नहीं करता। इसलिए राज्य यानी स्टेट को ही खत्म कर दो, क्योंकि जब राज्य ही नहीं रहेगा, जब पूंजीपति ही नहीं रहेगा तो सब क्या होंगे, सब मजदूर बचेंगे, सब गरीब गरीब आदमी रहेगा, तो कोई किसी का शोषण नहीं करेगा। और ऐसे में कह सकते हैं कि सर्वहारा वर्ग आया, यानी कोई किसी का शोषण नहीं करेगा और, और एक नई प्रकार की शासन व्यवस्था आ जाएगी। क्योंकि कह सकते हैं कि जो मार्क्सवाद है, मार्क्सवाद है वह राज्य को सपोर्ट नहीं करता, कहता है कि ठीक है। और उदारवाद की ये लोग आलोचना करते हैं, कहते हैं कि जो उदारवाद है वो पूंजीपतियों के सपोर्ट में खड़ा है और जो पूंजीपति हैं वो सिर्फ पैसे वालों की बात करते हैं, इसलिए कहता है कि इसकी यानी कह सकते हैं मजदूरों की। इसलिए तुमने देखा होगा कि इसमें एक शब्द आपको मिला होगा कि जो मार्क्सवाद है वो कहता है कि किसानों को, मजदूरों को, या जो मजदूर है इनको आंदोलन की बात करता कहता है हे मजदूर का शोषण हो रहा भाई समाज में, किसान का शोषण हो रहा, तो भाई मजदूर का किसान का जब शोषण हो रहा है तो इनको क्रांति कर देनी चाहिए, इनको आंदोलन कर देना चाहिए, क्योंकि राज्य तो शोषणकारी है। क्यों शोषणकारी है? क्योंकि राज्य पैसे वाला का सपोर्ट करता है ना, पूंजीपति का, इंडस्ट्रियलिस्ट है, पैसे वाले पैसे होते चले जा रहे हैं, गरीब आदमी गरीब होता चला जा रहा है। इसलिए राज्य जो है वो पैसे वालों का सपोर्ट करता, गरीब आदमी का सपोर्ट नहीं करता। इसलिए का, कार्ल मार्क्स कहते हैं इससे हमारे समाज में क्या है, वर्ग संघर्ष हो गया। भाई आप देखोगे जो कंपनियां होती, कंपनी का मुनाफा कौन कमा रहा, पूंजीपति कमाते हैं ना। जो कैसे जो मजदूर है कंपनी में दिन भर काम करता रहता है उसको थोड़ी सैलरी मिलती है। यानी समाज में एक प्रकार से संघर्ष बन गया है मजदूर और पूंजीपति उद्योगपति का। राज्य एक प्रकार से शोषणकारी है, जो कि कह सकते हो कि पूंजीपति के सपोर्ट में खड़ा है। राज्य कभी गरीबों की मदद नहीं करता है, राज्य शोषण करता है, इसलिए राज्य को समाप्त करने की बात कहते हैं। इसलिए कहते हैं कार्ल मार्क्स, हे मजदूरों इकट्ठा हो जाओ और राज्य को तुम खत्म कर दो, और किसान और मजदूरों का जो शोषण हो रहा है इसको समाप्त करने के लिए वो क्रांति की बात करते हैं। और यहाँ पर क्रांति नॉर्मल क्रांति नहीं, बल्कि कार्ल मार्क्स अगर जो मार्क्सवाद की थ्योरी है खूनी क्रांति की बात करता है, यानी खत्म ही कर दो पूंजीपतियों को, और एक प्रकार से जब तक पूंजीपति रहेगा तब तक समाज में शोषण कभी खत्म नहीं होगा। भाई जब तक पूंजीपति रहेंगे तब तक राज्य हमेशा पूंजीपति के सपोर्ट में खड़ा रहेगा, तो मजदूर की तो कभी सुनी नहीं जाएगी। इसलिए पूंजीपति को जब तक समाज या, या कह सकते पूंजीपति जब तक खत्म नहीं हुए तब तक शोषण चलता रहेगा, ठीक है। यही मार्क्सवाद की थ्योरी है, यही कार्ल मार्क्स के नाम लेकर के, क्योंकि इसका जो विचारक है एक ही आदमी है कार्ल मार्क्स, और कार्ल मार्क्स की थ्योरी आगे इसको कह सकते हो एंगल्स, फ्रेडरिक एंगल इनका नाम है, उन्होंने इन, इनका कह सकते इनकी विचारधारा को आगे बढ़ाने का काम किया है, ठीक है। आप सबने रूस या आ, रूस का नाम सुना होगा या सोवियत संघ का नाम सुना होगा ना, तो जो सोवियत संघ था उसके कह सकते सोवियत, आप सबको पता शीत युद्ध सबने पढ़ा होगा ना। अगर आप आगे क्लासों में जाओगे तो शीत, अमेरिका की थ्योरी अगर देखोगे तो उदारवाद या पूंजीवाद की थ्योरी है, और जो कह सकते हैं जो रूस है, रसिया जिसे हम बोलते हैं, पहले सोवियत संघ था, कई सारे देशों का ग्रुप था, तो इनमें एक प्रकार की टसल है। अमेरिका की जो विचार है उदारवाद की या पूंजीवाद की विचारधारा है, बल्कि वहीं रूस और या रसिया की अगर विचारधारा की बात करेंगे तो मार्क्सवाद की विचारधारा है। यानी मार्क्सवाद पूरी तरीके से राज्य को शोषणकारी बताता है, इसलिए राज्य को, राज्य की समाप्ति की बात करता है। मार्क्सवाद मजदूरों के साथ खड़ा हुआ है, क्योंकि मार्क्सवाद कहता है कि जब तक राज्य रहेगा तब तक जो पूंजीपति हैं वो शोषण करते रहेंगे, इसलिए राज्य को ही समाप्त करने की बात करते हैं। विचारक इसके कार्ल मार्क्स हैं या फ्रेडरिक एंगल्स का नाम आप लिख करके आइएगा, ठीक है। हेलो, हमारा चैप्टर है चैप्टर नंबर थ्री, गांधीवाद। गांधीवाद मूलतः महात्मा गांधी की जो जो विचार थे उसी को गांधीवाद बोला जाता है, या कह सकते हैं महात्मा गांधी की विचारधारा को हम क्या बोलते हैं, गांधीवाद। ध्यान सुनिएगा, महात्मा गांधी ने राज्य के संबंध में एक अलग दृष्टिकोण दिया, यानी महात्मा गांधी की भैया भी विचारधारा है। उनका विचार था, था कि आधुनिक राज्य गरीबों और गरीबों के विकास का उचित साधन नहीं। महात्मा गांधी कहते हैं भैया कि जो प्रेजेंट टाइम के जो राज्य हैं या गरीबों के, जो गरीब आदमी है उसके विकास के लिए ठीक नहीं है, उचित साधन नहीं है मौजूदा जो राज्य हैं, ठीक है। इसलिए वह राज्य के बदले सर्वोदय समाज की कल्पना करते हैं। महात्मा गांधी क्या कहते हैं कि जो राज्य है, मौजूदा जो राज्य है वो गरीबों का भला नहीं कर सकते हैं। महात्मा गांधी कह रहे हैं भैया कि जो मौजूदा राज्य हैं गरीब आदमी का भला नहीं कर सकते, इसलिए राज्य के बदले सर्वोदय समाज, ठीक है, सर्वोदय समाज की कल्पना करते हैं। वह राज्य को समाप्त करके सर्वोदय समाज की स्थापना के पक्ष धरते हैं। महात्मा गांधी कह रहे हैं कि राज्य को समाप्त करते सर्वोदय समाज की के पक्षधर हैं, ठीक है। उन्होंने आधुनिक राज्य को शोषण के साधन बताए। महात्मा गांधी कहते हैं कि भैया जो आधुनिक राज्य है वो भी शोषणकारी, महात्मा गांधी भी वही बात करें, ठीक है। और राज्य के कार्य क्षेत्र को बहुत सीमित करने, ठीक है। हेलो, कहते हैं कि भैया जो आधुनिक राज्य है, जो यानी आज के जो स्टेट हैं वो बहुत शोषण करते हैं, ठीक है, इसलिए सर्वोदय समाज की बात करते हैं महात्मा गांधी। राज्य के कार्य क्षेत्र को बहुत सीमित करके और नागरिकों के अधिकार को, यानी महात्मा गांधी कहते हैं जो राज्य का काम है उसको कम कर दो, यानी राज्य कम से कम काम करे और नागरिकों की जो नागरिक है, ठीक है, उसकी स्वतंत्रता को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाने की बात करते हैं, ठीक है। सभी वर्गों के विकास और कल्याण के समर्थन, महात्मा गांधी की विचारधारा जो सभी वर्ग हैं, ठीक है, जो भी वर्ग है समाज में उसके विकास और कल्याण के समर्थक हैं महात्मा गांधी की विचारधारा। सर्वोदय राज्य की कल्पना महात्मा गांधी की विचारधारा क्या भैया, सर्वोदय राज्य की कल्पना जो है वह महात्मा गांधी की विचारधारा है। हम इस राज्य के सिद्धांत में पश्चिम दार्शनिकों के अनुभव को विचारों, जो पश्चिम के लोग हैं वो अलग बात करते हैं, लेकिन भारत में अगर बात करोगे तो महात्मा गांधी का जो विचार है वो सर्वोदय समाज की क्या करता है, बात करता है। महात्मा गांधी ऐसे राज्य के सिद्धांत का समर्थन नहीं करते हैं जो समाज में विभाजन अलग अलग व्यक्तियों के हितों का पोषण करे। यानी महात्मा गांधी कहते हैं कि हर व्यक्ति के लिए राज्य अलग अलग नहीं होना चाहिए, बल्कि सभी के लिए एक जैसा राज्य, यानी राज्य सभी के साथ एक जैसा व्यवहार करे, ये नहीं भेदभाव करे, भेदभाव नहीं करना चाहिए सभी के साथ, ठीक है। स्वार्थी धारणा अवलंबी हो। महात्मा गांधी की हस्तक्षेपकारी भूमिका भी किसी रूप में समर्थन नहीं करते। उनका मानना है कि राज्य के हस्तक्षेप में समाज, कहीं अगर कहें कि अगर राज्य बहुत ज़्यादा इंटरफेयर करेगा मामलों में तो क्या होगा, समाज में विघटन होगा। महात्मा गांधी कहते हैं कि क्या अगर राज्य हर मामले में हस्तक्षेप करेगा, हर मामले में अगर इंटरफेयर करेगा तो क्या होगा कि समाज में टूट पड़ेगी और इससे समाज में हिंसा और भ्रष्टाचार, यानी कहते हैं महात्मा गांधी राज्य कम से कम हस्तक्षेप करे, क्योंकि राज्य ज़्यादा हस्तक्षेप करता तो भाई भ्रष्टाचार बढ़ता है और हिंसा बढ़ती है, इसलिए इसलिए राज्य हस्तक्षेप अनैतिक है। यानी कहते हैं राज्य का जो बार बार हस्तक्षेप करता है वो बिल्कुल सही नहीं है, इसे किसी भी रूप में स्वीकार नहीं किया जाता। गांधी जी अपने दर्शन में बताते हैं कि आदर्श राज्य के रूप में स्वराज का, यानी महात्मा गांधी किसकी बात करते हैं, इंपॉर्टेंट बात लेना, स्वराज की बात करते हैं। क्या है, स्वराज, ठीक है। एक तो सर्वोदय, ठीक है, सर्वोदय समाज की बात करते हैं, लिख लेना सर्वोदय समाज की, और दूसरा स्वराज की बात करते हैं, यानी अपना राज्य की राज्य हो, ठीक है, लोगों का राज्य, उसकी बात करते हैं। आत्मा अनुशासन, महात्मा गांधी मोस्टली अगर नैतिकता की बड़ी बात करते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं भैया, आदमी नैतिक है, नैतिकता की बड़ी बात करते हैं। जैसे बोलते हैं महात्मा गांधी क्या कहते हैं, कोई एक एक गाल पर थप्पड़ मारे दूसरा कर दो, उसी वो नैतिकता की विचारधारा इनकी पूरी, ठीक है। आत्मिक अनुशासन, आत्मनियंत्रण और आत्मनियमन की तत्व सम्मिलित हो, यानी कह सकते हो कि ये नैतिकता की विचारधारा है, यानी आदमी में भैया आत्म अनुशासन होना चाहिए, आदमी खुद ही अपने पर कंट्रोल कर ले, आत्मनियमन होना चाहिए, ठीक है। इन तत्वों के अर्थ हुआ कि प्रत्येक व्यक्ति पर अपना नियंत्रण स्वयं, यानी प्रत्येक आदमी जो अपने अपने ऊपर स्वयं कंट्रोल करना चाहिए। अपनी आत्मा दूसरों के आत्मा को दुखेगा तो दूसरे को भी किसी प्रकार का कष्ट नहीं पहुंचेगा। करें कि आदमी को अगर एक आदमी का दुख, अगर किसी को दुख पहुंचता तो दूसरे को कष्ट नहीं, यानी नैतिकता की विचारधारा है। दो बातें खास तौर है, सर्वोदय समाज और स्वराज की विचारधारा है। क्या है? सर्वोदय समाज की बात करते हैं और स्वराज की बात करते हैं और नैतिकता की बड़ी बातें करते हैं, ठीक है। किसकी बात करते हैं भाई? नैतिकता की। महात्मा गांधी ने नागरिकों के अंतर्गत छिपी हुई सक्रियता को उभारा। उनका कहना कि नागरिकों के निर्णय लेने और किसी भी कार्य में संपादन में महत्वपूर्ण, यानी करें कि नागरिक की जो भूमिका है वह ज़्यादा से ज़्यादा होनी चाहिए। राज्य में हिंसा को का सपोर्ट नहीं करते महात्मा गांधी, हिंसक राज्य की बात करते हैं, ठीक है, और नागरिकों के हित की बात करते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा और देश में या कह सकते हैं राज्य में ज़्यादा से ज़्यादा शांति के समर्थक हैं, अशांति के बिल्कुल भी पक्षधर नहीं है। यानी जो राज्य है वो शांति बनाने के लिए बात करे, नैतिकता की विचारधारा महात्मा गांधी की, सर्वोदय समाज की बात करते हैं और स्वराज की बात करते हैं। यही गांधीवाद की विचारधारा है और यही महात्मा गांधी जो है उनकी भी विचारधारा। महात्मा गांधी की विचारधारा को ही क्या बोलते हैं? गांधीवाद। यानी महात्मा गांधी की जो बातें करते थे, जो बातें कहते थे, उसी को गांधीवाद बोला गया है, ठीक है, और यही विचारधारा है उनकी। ओके, समझ में आया? नेक्स्ट चैप्टर हमारा चैप्टर नंबर फोर, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, मूल विशेषताएं। मूल विशेषता किसकी? संविधान की मूल विशेषताएं। तो सबसे पहले अगर हम बात करेंगे तो संविधान जो भारत का जब संविधान भाई मेरे बन रहा था तो अंग्रेजों ने भी भारत के लिए रूल बनाया था, जिसको क्या बोलते हैं, इंडियन उन्नीस सौ पचासी का जो अधिनियम है, भारत शासन अधिनियम नाइनटीन थर्टी फाइव। तो नाइनटीन थर्टी फाइव का जो अधिनियम है, देखो संविधान जब बन रहा था ना, तो संविधान में बहुत सारी बातें जो हैं वो नाइनटीन थर्टी फाइव से ली गई हैं, ठीक है। कौन कौन सी बातें नाइनटीन थर्टी फाइव से ली गई हैं जो अंग्रेजों ने बना रखा था उन्नीस सौ पैंतीस में भारत पर शासन करने के लिए? मूलतः अगर देखोगे प्रांतीय स्वायत्तता लागू होनी चाहिए, ठीक है। प्रांत में द्वैत शासन, द्वैत शासन का मतलब यानी दो शासक होंगे, विधानसभा और केंद्रीय संघ में मंत्रियों की जिम्मेदार बनाना, ठीक है। ये अगर देखोगे ये सारी चीजें उसकी इसमें थी जो उन्नीस सौ पैंतीस का अधिनियम है। उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम में अगर मैं बात करूँ और क्या है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम से हुई है। ये बता उन्नीस सौ पैंतीस वाले बात कर रहा हूँ, ठीक है। रिजर्व बैंक की, केंद्र और संघीय न्यायालय की स्थापना, ठीक है। पूर्व की तरह पृथक निर्वाचन मंडल रहेगा। दो नए राज्य उड़ीसा और सिंध बनाए गए थे उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम के जरिए। भारत परिषद को भंग कर दिया गया, इसकी जगह पर भारत में राज्य सचिव को सलाह देने की कुछ सलाहकारों को मनोनीत किया गया है, ठीक है। केंद्रीय प्रशासन में गवर्नर जनरल मुखिया बना रहेगा और प्रशासन विधायिका और वित्तीय क्षेत्रों में बृहद अधिकार का आनंद लेता रहेगा। केंद्रीय विधान परिषद में कोई भी वित्तीय विधेयक गवर्नर जनरल की सहमति से बिना नहीं लाया जाएगा। संघीय विधान परिषद में दो सदन होंगे, उच्च सदन और संघीय सभा यानी निम्न सदन। जैसे आज हम लोकसभा और राज्यसभा को देखते हैं, यानी 1935 का जो अधिनियम है ना, ये भारत शासन अधिनियम 1935 बोलते हैं। और 1935 में अंग्रेजों के जरिए शासन अधिनियम को बनाया गया था। और बाद में जब भारत का कॉन्स्टिट्यूशन यानी हमारा संविधान बन रहा था, तो संविधान बनाते समय 1935 का जो अधिनियम था, जिसको हम भारत शासन अधिनियम बोलते हैं 1935, इससे में से बहुत सारी चीज़ें ली गई थी। उसके बाद है संविधान सभा, ठीक है। संविधान सभा की अगर मैं बात करूं तो भारत का जब संविधान बन रहा था तो उसमें जो संविधान सभा बनाई गई थी उसकी हम क्या करते हैं, बात करते हैं। और संविधान बनाने के लिए क्या की गई थी, एक सभा बनाया गया था जिसमें आप सबको पता है कि शुरू में जो वरिष्ठ सदस्य डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, ये अस्थाई थे, अस्थाई इनको चुना गया था। बाद में अस्थाई सदस्य डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बनते हैं, ठीक है। और संविधान बनाने का श्रेय भी आप सबको पता है डॉक्टर बी आर अंबेडकर को जाता है, ठीक है। इसमें कई सारी समितियां बनाई गई थी और संविधान बनाने का काम यहाँ पर किया गया, ठीक है। शुरू में संविधान सभा में कुल तीन सौ नवासी सदस्य थे, ठीक है, जिसमें से दो दो सौ बानवे प्रांतों के और तिरानवे जो होते थे राज्यों के, क्योंकि आप सबको पता होगा ना कि भारत में देसी रियासतें थी, तो देसी रियासतें के जो सदस्य थे वो भी उसमें शामिल थे, ठीक है, जिसके जरिए संविधान सभा का हमारे देश में गठन। और संविधान सभा ने क्या किया, भारतीय संविधान को बनाया और संविधान को बनाने में दो वर्ष ग्यारह माह अट्ठारह दिन का समय लगा। और संविधान बन के तैयार जब छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हो गया था, लेकिन जो 26 जनवरी थी वो हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट डेट थी, इसलिए उसी दिन उसको क्या किया गया था, संविधान को लागू किया गया था, ठीक है। उसके बाद है प्रमुख विशेषताएं, संविधान में क्या-क्या विशेषताएं हैं, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। संविधान की मूल विशेषता बताओ, ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत पूछता है। तो भैया संविधान में क्या-क्या विशेषताएं, अगर मैं बात करूं भारत का जो संविधान है वो किसकी बात करता है, आप सबको पता कि सबसे बड़ा संविधान है भारत का संविधान, भाई सबसे बड़ा कॉन्स्टिट्यूशन है, लिखित कॉन्स्टिट्यूशन में अगर लिखित है, लिखित संविधान है, ठीक है। भारत के संविधान में और क्या विशेषता है, राज्यों का, राज्यों का संघ संविधान बताया गया। भारत के संविधान में और क्या इंपॉर्टेंट बातें बतानी है, मौलिक मूल अधिकार दिए गए हैं, फंडामेंटल राइट है, ठीक है। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत है, सिद्धांत है जिनको हम क्या बोलते हैं, डीपीएसपी, ठीक है, director principle of state policy, जिसको हम यानी डी डी, ठीक है।
कठोर लचीला संविधान कठोर लचीला संविधान।
उसके बाद जैसे मूल कर्तव्य है, ठीक है। हेलो, क्या बोल रही हैं? है कठोर संविधान है, इसमें बदलाव भी हो सकते हैं, यानी इसलिए इसको क्या बोलते हैं, लचीला संविधान है बोलते हैं। भारतीय संविधान में कह सकते हो संसदीय शासन की बात की गई है, पार्लियामेंट्री शासन की बात करिए। भारतीय संविधान को क्या, भारत को राज्यों का संघ कहा गया है। भारत में दो सरकारों की बात की गई कि एक राज्य सरकार होगी और उसके बाद केंद्र सरकारों का गठन होगा।
भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार दिए गए हैं, ठीक है, जिसको हम मूल अधिकार भी बोलते हैं, ठीक है। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, इसका मतलब होता है कि जो राज्य होंगे वह कौन कौन सी नीतियाँ बनाए, कौन कौन से नियम बनाए, उसके निर्देश, मूल कर्तव्य दिए गए हैं कि भैया जो हमारे नागरिक हैं उनके क्या क्या कर्तव्य होने चाहिए। उस और जैसे केंद्र में जैसे कार्यपालिका, विधायिका, न्यायपालिका भी संविधान में चीज़ें बताई गई हैं। संविधान में अगर देखोगे,
संघीय संघीय शासन व्यवस्था भी आ जाएगा इसमें और, और स्वतंत्र।
हाँ का क्वेश्चन रहेगा आपातकालीन प्रावधान, यानी संविधान में आपातकालीन कौन कौन से प्रावधान किए गए हैं, या अगर कोई आपात इमरजेंसी की स्थिति बन जाए तो क्या होगा। अगर कोई सामान्य यानी जनरल इमरजेंसी होती है उस स्थिति में भी आपातकाल लगाया जा सकता है। दूसरा संवैधानिक आपात स्थिति, संवैधानिक आपात स्थिति में देखते हुए राज्यों में जो राष्ट्रपति राष्ट्रपति शासन लगता है उसको, जैसे किसी कोई राज्य है, हाँ इंडिया में देखते हैं किसी राज्य में अगर सरकार नहीं बनती है तो वहाँ पर केंद्र सरकार के राष्ट्रपति शासन लगा देते हैं, उसको बोलते हैं संवैधानिक इमरजेंसी, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन इमरजेंसी बोलते हैं। सामान्य स्थिति का मतलब है जब हमारे देश में, जैसे जब भारत का युद्ध ना, हमारा देश जब हम पाकिस्तान से लड़ रहे थे उस समय भारत पाकिस्तान युद्ध के चलते 2 दिसंबर 1971 में कहते हैं आपातकाल की स्थिति, नहीं तीन बार अगर देखोगे तो भारत में इलेक्शन के समय उन्नीस सौ बासठ में जब हम चीन के साथ युद्ध लड़ रहे थे तब यहाँ पर इमरजेंसी लगाई गई थी, जिसको यानी युद्ध लड़ते समय लगाई गई थी। दूसरा भारत पाकिस्तान का जब युद्ध हुआ था तब इमरजेंसी लगी थी, ठीक है। इस प्रकार से कई बार इमरजेंसी लगाई गई जब युद्धों के समय, ठीक है। दूसरा जो संवैधानिक इमरजेंसी, वित्तीय आपातकाल, यानी देश में पैसा वैसा कम हो जाए या ऐसी इस प्रकार की वित्तीय आपातकाल तो कभी इस देश में लगाया नहीं गया है। बाकी दो जो हैं वो हमारे देश में लगाई जा चुकी हैं, जनरल इमरजेंसी और कॉन्स्टिट्यूशन, यानी संविधान में अगर किसी प्रकार की नई बात हो तब। और जो वित्तीय फाइनेंशियल जो इमरजेंसी है इसको कभी नहीं लगाया गया कभी, क्योंकि ऐसा कभी महसूस नहीं भाई कि देश में पैसा कम हो गया और आपस में लोग लड़ रहे हैं, मर रहे हैं, कट रहे हैं, ऐसा कभी नहीं हुआ। तो संवैधानिक जो वित्तीय आपातकाल है इसको कभी अभी तक लगाया नहीं गया। अगर मैं इंपॉर्टेंट की बात करूँ तो मेरे हिसाब से अगर आप देखेंगे तो 1935 का जो अधिनियम है ये आपके लिए एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। 4.4 प्रमुख विशेषताएं आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती, शायद एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। तो जो इस चौथे चैप्टर में जो जो इंपॉर्टेंट था वो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। फाइव चैप्टर नंबर फाइव क्या, मौलिक अधिकार या मूल अधिकार, या इनको फंडामेंटल राइट्स भी बोलते हैं, ठीक है। तो जो मूल अधिकार हैं अगर आप देखेंगे तो भारतीय संविधान में नागरिकों को छह प्रकार के मौलिक अधिकार दिए गए हैं। भैया पहला अधिकार क्या है, समानता का अधिकार है, यानी सभी नागरिक जो हैं वह कानून कानून की नज़र में या शासन की नज़र में समान है, यानी किसी के साथ भी किसी भी प्रकार का क्या भेदभाव नहीं किया जाएगा।
छह मौलिक अधिकार क्या हैं? पहला समानता, यानी बराबरी, सभी समान है, किसी के साथ लिंग के लिंग के आधार पर, भाषा के आधार पर, धर्म के आधार पर, या इस आधार पर किसी के साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा। दूसरा जो अधिकार है स्वतंत्रता, स्वतंत्रता घूमने फिरने की स्वतंत्रता की अगर बात करें राइट है, ठीक है, आने जाने की स्वतंत्रता है, अभिव्यक्ति क्या यानी बोलने की स्वतंत्रता है, ठीक है, या कह सकते हैं कि स्वतंत्रता और भी प्रकार की, जैसे कहीं पर भी आने जाने की, कहीं पर बसने की, इस प्रकार की स्वतंत्रता की बात की गई। स्वतंत्रता में कह सकते हैं आप बिना हथियारों के भी आप कहीं पर जाकर के शांतिपूर्वक अनशन भी कर सकते हैं, आंदोलन भी कर सकते हैं, या आप कोई आ, कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन हथि बिना हथियारों के ये भी स्वतंत्रता दी गई है। तीसरा जो शोषण के विरुद्ध अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार का मतलब होता है कि अगर आपका कोई शोषण करे उसके लिए देगा। इसमें मूलतः जो बाल अधिनियम है या छोटे बच्चों के साथ जो शोषण होता है उसकी ज़्यादा बात की गई है, जो शोषण के अधिनियम है, यानी शोषण होने पर क्या कर सकते हैं आप, ये जो जो मौलिक अधिकार है ना, अगर आपके मौलिक अधिकारों का हनन होता तो आप सीधा सुप्रीम कोर्ट में जाकर के दरवाजा खटखटा सकते हैं। देखो मौलिक अधिकारों का अगर किसी का हनन होता है तो मामला सिर्फ हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई करेगा। जो जिला अदालतें होती हैं, जिनको आप सिविल कोर्ट बोलते हैं, वहां पर इन मामलों की सुनवाई नहीं की जाती है। कोई भी व्यक्ति अगर उसका मौलिक अधिकार या मूल अधिकार का हनन होगा तो डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट में जाकर के दरवाजा खटखटा सकता कि भाई जज साहब हमारा मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा है, ठीक है। शोषण, धार्मिक स्वतंत्रता का मतलब होता है कि कोई भी व्यक्ति अपने धर्म का प्रचार कर सकता है, प्रसार कर सकता है, कोई भी रिलीजन, कोई भी आदमी किसी भी धर्म को मान सकता है, ये नहीं उस धर्म को माने, यानी कोई जोर जबरदस्ती नहीं है, कोई किसी भी धर्म को माने, कोई किसी भी धर्म का प्रचार कर सकता है, प्रसार कर सकता है, अपने धर्म को बढ़ाने के लिए कुछ काम भी कर सकता है, ये धार्मिक स्वतंत्रता है, ठीक है। सांस्कृतिक और शैक्षिक, यानी कोई व्यक्ति अपनी संस्कृति जो कल्चर है उसको भी बढ़ा सकता है या उसका उसका संरक्षण कर सकता है। और शैक्षिक स्वतंत्रता है, यानी एजुकेशन को लेकर के, जैसे आप सबको पता कि 6 से 14 साल के जो बच्चे होते हैं उनको भी पढ़ाने के, उनको भी राइट फंडम है। अगर किसी का माँ बाप अपने बच्चों को 6 से 14 साल का बच्चा अगर उसको नहीं पढ़ाता है तो उस, यानी उसका क्या है, मौलिक अधिकार है भाई, ठीक है। इसका संवैधानिक उपचारों का, संवैधानिक उपचार का मतलब यानी पहले जितने जो पांच फंडामेंटल राइट हैं, अगर इनका किसी का भी हनन होता है तो आप सीधे जाकर के इनका उपचार ले सकते हैं। जैसे बीमार होने पर लोग दवाई उपचार ले लेते हैं, उसी प्रकार से अगर ये आपके पांच मौलिक अधिकारों का हनन होता है तब आप सीधे सुप्रीम कोर्ट में जाकर के क्या सकते हैं, दरवाजा खटखटा सकते हैं और फिर सुप्रीम कोर्ट क्या कर सकता है, आप पर फैसला सुनाएगा, ठीक है। ये मूल अधिकार या मौलिक अधिकार जो है, छह मूल या मौलिक अधिकार जो हैं आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। बुक में भी इसी प्रकार से अगर आप देखेंगे तो आपको दिया गया है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें से क्वेश्चन आने की जो संभावना है हमेशा बनी रहती है। मौलिक अधिकार या मूल अधिकार क्या होते हैं, इनको आपको जरूर पढ़ करके जाना है, ठीक है। और मौलिक अधिकारों की विशेषता क्या होती है इसको पढ़ लेना, या छह मौलिक अधिकार कौन कौन से हैं, इनके हेडिंग बना करके क्या करना है आपको, ब्लैक पेन से हेडिंग बनाना है और हेडिंग बना करके सभी चीज़ों का जो छः के छः मौलिक अधिकार हैं इनको अच्छे से एग्जाम में एक्सप्लेन करना है, ठीक है। क्या है चैप्टर नंबर सिक्स, क्या है, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत। अब हम बात करते हैं आखिर ये नीति निर्देशक सिद्धांत क्या है। देखो एक चीज़ मैं बताऊं, जब हमारा संविधान बन रहा था, ठीक है, तो जैसे बहुत सारी स्वतंत्रता है, समानता है, न्याय है, अधिकार है, ये तो सभी राज्यों ने या पूरे हमारे सरकारों ने तो दे दिया, भाई हम इस बात को दे देंगे, लेकिन ऐसी बहुत सारी बातें थी जो सरकार तुरंत नागरिकों को दे नहीं सकती थी या उस प्रकार के अधिकार लागू नहीं किए जा रहे थे। लेकिन इनको किस में रखा गया, राज्य के नीति, यानी राज्य अभी नहीं, यानी जब संविधान बन रहा था तब उस समय इनको लागू नहीं किया गया, या कह सकते उनको लिख लिया गया था, उसी को हम क्या बोलते हैं, राज्य के नीति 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 निर्देश का मतलब यानी जो हमारा राज्य है, जो हमारा देश है या जो हमारा स्टेट है, उसको कह सकते हैं किस प्रकार की नीतियां बनानी चाहिए ताकि ये जो बातें की गई आर्टिकल 36 से लेकर के आर्टिकल 51 तक, यानी कह सकते हैं अनुच्छेद 36 से लेकर के अनुच्छेद 51 तक जो भी बातें बताई गई हैं ये पहले लागू नहीं हो पा रही थी। अरे जैसे भाई स्वतंत्रता है, समानता है, न्याय है, अधिकार है, ये तो डायरेक्ट कह सकते हो कि मौलिक अधिकार में हमने तो लिखवा दिया भाई, ये तो जब देश आज़ाद हुआ उसी टाइम से सभी नागरिकों को ये चीज़ें मिल गई, लेकिन उस समय देश ऐसी भी परिस्थितियों में नहीं था जिस समय कुछ बातें नहीं दी जा सकती थी, इसलिए जो संविधान के लोग जानकार थे उन्हें बोला कि अब भैया अब अभी हम तो इसको नहीं दे सकते हैं, लेकिन अभी लिख देते हैं, बाद में जब राज्य यानी जब राज्य या उस, या उस चीज में पहुंचेगा तो उनको बाद में लागू कर सकता है। जैसे आप एक चीज बताऊं, जो पंचायती राज है, पंचायती राज को भी डीपीएसपी में, डीपीएसपी का मतलब यही राज्य के नीति निर्देश सिद्धांत होता है, इसको शॉर्ट फॉर्म में डीपीएसपी बोलते हैं, ठीक है। तो कह सकते हो कि जो राज्य के नीति निर्देश सिद्धांत है उसमें पंचायतों का भी गठन की बात की गई थी, लेकिन जब देश आज़ाद हुआ तो भाई पंचायतें नहीं बन पाई, लेकिन बाद में आप सबको पता कि 93 में 92 में जाकर के पंचायतों का गठन किया गया था। तो उसी समय नहीं, देश जब बना तब पंचायत तो नहीं बन पाई, लेकिन कह सकते पंचायतों को लेकर के राज्य के नीति निर्देश सिद्धांत में बातें की गई थी कि भाई अभी तो नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन हम लोग बाद में उसको जरूर करेंगे। तो ध्यान सुना, आर्टिकल 36 से लेकर के आर्टिकल 51 तक जो भी बातें की गई हैं, जब हमारे देश का संविधान बन रहा था तब उस समय इन बातों को नहीं लागू किया गया, लेकिन बात ये की गई कि जब राज्य उस हैसियत में जाएगा या ऐसी परिस्थितियां बनेगी तब ये राज्य इनको जरूर लागू करेगा। यानी भारत सरकार को, यानी कह सकते हैं हमारे राज्य को ये निर्देश है संविधान के तहत पर राज्य इन पर भी आगे चल करके कानून बना सकता है या अनुच्छेद या कानून में बदलाव कर सकता है। तो आर्टिकल 36 से लेकर के जो बात की गई, आर्टिकल 36 में राज्य की परिभाषा बताई गई, ये भी डीपीएसपी का ही पार्ट है नीति। दूसरा 37 में इस भाग में दिए गए सिद्धांतों को लागू करना, नहीं कहता है आर्टिकल 37 कहता है कि जो भी नीति निर्देशक सिद्धांत है इनको लागू किया जाएगा, लेकिन कब लागू किया जाएगा इसकी कोई समय सीमा नहीं है, जब राज्य को लगेगा तभी इनको लागू कर सकता है, क्योंकि जब देश आजाद हो रहा था तब इस चीजों को लागू नहीं किया गया था, सिर्फ इनको लिख लिया गया था, ठीक है। <coughs> आर्टिकल 38 में क्या है, राज्य लोगों को यानी कह रहा है, देखो क्या कहा गया डीपीएसपी में, नीति निर्देशक सिद्धांत में, कि राज्य जो है वह लोगों के कल्याण के लिए कार्य करेगा। जैसे आज आप देखते हो जो हमारी सरकारें होती हैं भाई पब्लिक के लिए देखो बिजली कर देती हैं, फ्री पानी कर देती हैं, बहुत सारी सुविधाएं चलती हैं, यानी राज्य लोगों के कल्याण के लिए काम करेगा। तो भाई उस समय हमारे देश के पास पैसा नहीं था, तो उस समय शायद उतनी ज़्यादा जो स्टेट होता था नागरिकों की मदद नहीं करता था, लेकिन आज आप लोग देखते हैं राज्य नागरिकों की मदद करता है। आर्टिकल 39 में राज्य को कुछ नीतियों का पालन करना होगा, यानी राज्य कुछ नीतियों का भी पालन करेगा। थर्टी नाइन ए में देखो क्या लिखा है, समान न्याय और मुक्ति कानून, यानी राज्य जो होगा समान न्याय की, समान न्याय को लागू करने की बात करेगा। आर्टिकल 40 में ग्राम पंचायत है, देखो वही मैंने बोला जब देश आजाद हुआ तो उस समय पंचायत का पंचायत का गठन नहीं हो पाया, लेकिन आगे चल करके अगर आप लोग पढ़ते हैं तो वहां पर पंचायतों का गठन किया गया। अरे भाई उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में जाकर के पंचायतें बनती है। अरे महात्मा गांधी तो शुरू से, महात्मा गांधी शुरू से चाहते थे कि भाई पंचायत जिस जिस दिन देश आजाद हुआ हम उसी टाइम से पंचायतों के साथ जाएं, लेकिन उस समय देश इस स्थिति में नहीं था कि पंचायतों का गठन होता, लेकिन बाद में पंचायतें बनी। तो डीपीएसपी में यानी नीति निर्देशक सिद्धांत में जितनी बातें बताई गई हैं, यह हुआ था कि जब संविधान बन रहा था सभी लोगों ने बोला कि अभी इनको तो लागू नहीं करवा पा रहे हम लोग, लेकिन जब राज्य उस उसमें पहुंचेगा या राज्य को लगेगा तो इन चीज़ों को आगे आने वाले समय में हम लोग लागू करेंगे। तो जैसे पंचायत लागू हो गई है, आगे क्या 41 में क्या है, कुछ मामलों में लोक सहायता, काम का अधिकार या शिक्षा। देखो आप सबको पता, लोक सहायता यानी सरकार क्या करेगी, लोगों की सहायता करेगी, काम का अधिकार या शिक्षा का अधिकार तो लागू कर दिया गया कुछ हद तक अगर आप देखेंगे। 42 में किया गया था काम के लिए मानवीय स्थिति। भैया काम करने के लिए क्या होगा, मानवीय स्थिति होनी चाहिए, यानी आप जहां काम करने जाते हैं ना वो सही हो, वहां पानी की सुविधा हो, लैट्रिन की सुविधा, ये सब होनी चाहिए, वहीं पर काम करेंगे लोग, ठीक है। और मातृत्व को राहत, आपको पता होगा जो माताएं बहनें होती हैं, जैसे कोई महिला जैसे गर्भवती हो जाती है तो उसको छुट्टी उट्टी मिलती है, ये सारा बनेगा, उस समय नहीं बन पाया था, ठीक है। 43 में क्या है, कामगारों या मजदूरों के लिए न्यूनतम मजदूरी, यानी देखो अगर कोई आदमी काम करता है उसके लिए न्यूनतम मजदूरी जरूर होगी। उस समय देश भाई इस स्थिति में नहीं था न्यूनतम मजदूरी लागू कर पाते, लेकिन बात की गई थी हम न्यूनतम मजदूरी लागू करेंगे। उसी प्रकार से देखोगे उद्योगों में मजदूरों की भागीदारी होगी, सामूहिक सहयोग। आप, आपकी जो बुक है पेज नंबर 59 पर ये पूरी चीजें बनाई गई हैं, इस टेबल को आप जरूर याद कर लेना, अगर आप इस टेबल को याद कर सकते हैं और नीति निर्देश सिद्धांत अगर आ गया तो इसी टेबल जो बताई गई इसी टेबल को पूरा एक एक बातें लिख लीजिए, रट लीजिए। और अगर बाई चांस अगर नीति निर्देश सिद्धांत आ गया तो इस टेबल को अगर आप बना देंगे और इनमें जो बातें लिखी गई इनको हेडिंग भी अगर बना देंगे, अच्छे से लिख देंगे तो आपको काफ़ी अच्छे मार्क्स जरूर मिल जाए। और नीति निर्देश सिद्धांत में आपको यही लिख करके आना है। डीपीएसपी नीति निर्देश सिद्धांत बहुत इंपॉर्टेंट है, आ भी सकता है, आएगा भी 20 नंबर में आएगा, तो 20 नंबर के लिए बहुत ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है। मूल कर्तव्य क्या होते हैं, जैसे मूल कर्तव्यों की बात करते हैं, जिस प्रकार से नागरिक को अधिकार दिए गए हैं तो नागरिकों को कुछ कर्तव्य भी हैं। जैसे मान लो कि अगर मैं तुमको बोलता हूं कि भाई तुमको घूमने की, फिरने की, आने जाने की आज़ादी है, तो देश के प्रति तुम्हारी कुछ कर्तव्य भी हैं, जिम्मेदारियां भी हैं। तो क्या जिम्मेदारी है भाई? देश का सम्मान करना है, अपने तिरंगे का सम्मान करना है, ठीक है। इस प्रकार के नीति, नीति सिद्धांत जो मूल कर्तव्य हैं, टोटल 11 मूल कर्तव्य हैं। मूल कर्तव्य कौन कौन से हैं? जैसे संविधान का पालन करेंगे, यानी सभी नागरिक क्या करेंगे, संविधान का पालन करेंगे, उसके आदर्श संस्थाओं का हम राष्ट्रध्वज का सम्मान करेंगे, राष्ट्रगान का। स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन, जो हमारा स्वतंत्रता आंदोलन था उसके जो नेता थे हम उनका सम्मान करेंगे, ठीक है। भारत की जो संप्रभुता है, यानी देश में एकता अखंडता बनी रहे, इसके लिए नागरिक हमेशा सहयोग करेंगे। देश की रक्षा हम लोग करेंगे, ये राष्ट्र को, राष्ट्र की सेवा करेंगे। भारत के सभी लोगों की हम समरसता और सभी को समान मानेंगे। हमारी जो संस्कृति है इसको हम बनाए रखेंगे और अपने कल्चर के महत्व को समझेंगे। ये नागरिकों का कर्तव्य है, ठीक है। हमारा जो पर्यावरण है हम इसकी रक्षा करेंगे। वैज्ञानिक जो दृष्टिकोण है, मानवतावाद जो है या ज्ञानार्जन है, इसमें हम बात करेंगे। सार्वजनिक जो संपत्ति होती है भाई, जैसे मान लो सार्वजनिक संपत्ति क्या है, जैसे रेलवे है, सरकारी अस्पताल है, इनकी भी हम सुरक्षा करेंगे। ये नहीं रेलवे में बल्ब लगा तो बल्ब लेकर के भाग गए, सरकारी टोटी लगी तो टोटी खोल करके भाग गए, ऐसा नहीं करना है। बल्कि जो सरकारी संपत्ति है उसकी क्या करें भैया, सुरक्षा करेंगे। ये नागरिकों का कर्तव्य है, ठीक है। व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियों में सभी क्षेत्रों में क्या करेंगे, हम बढ़ चढ़ करके भाग लेंगे। माता पिता तथा अभिभावक को अपने 6 से 14, नहीं, एक तो ये भी जोड़ दिया कि मूल कर्तव्य क्या है कि अगर कोई माँ बाप है, अगर उसका लड़का 6 से 14 साल का बच्चा है तो उसको पढ़ाना जरूरी है, ये भी मूल कर्तव्य है। यानी कह सकते हैं नागरिकों को अगर अधिकार दिए गए थे तो उनको कुछ कर्तव्य भी हैं, यानी उनकी कुछ जिम्मेदारियां हैं। टोटल लगभग अगर आप देखेंगे तो 10-12 जिम्मेदारियां हैं इनको। अगर मूल कर्तव्य आता, मूल कर्तव्य आएगा भी तो भी 20 नंबर में आएगा या 10 नंबर में आएगा। तो मूल कर्तव्य जो है पूरा टेबल जो बनाई गई है इसको देख लेना, जो जो इंपॉर्टेंट था उतना मैंने आपको चैप्टर नंबर 6 में बता दिया है, ठीक है।
वन विधायिका, विधायिका क्या होता है? विधायिका का मतलब होता है भाई मेरे संसद या हमारी जो विधानसभा होती है, ठीक। क्या होता है विधायिका का मतलब? संसद या विधानसभा। जैसे आप हम केंद्र में देखते हैं तो हमारी संसद है, संसद के दो पार्ट हैं, लोकसभा है, राज्यसभा है। उसी प्रकार के आ, हमारे जो राज्य हैं, जैसे मैं हरियाणा से हूँ, आप कोई बिहार से होगा, कोई यूपी से होगा, कोई राजस्थान से होगा, कोई कहीं से भी होगा, ठीक है। तो उसके राज्य में भी विधानसभा होती है, इसको हम लोग बोलते हैं विधायिका। विधायिका में क्या होता है? कानून बनाया जाता है। क्या बनाया जाता है? कानून, नीति और नीतियां बनाई जाती हैं। भैया देश कैसे चलेगा, कैसे काम होगा, कोई नीति बनानी है विधायिका में। विधायिका मतलब ये नहीं कह सकती कि असेंबली होती है, ठीक है। क्या होती है? संसद या विधानसभाएं होती हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम संघीय विधायिका, संघीय विधायिका मतलब केंद्र सरकार की विधायिका, यानी कह सकती मोदी सरकार की विधायिका कह सकते हैं। इजी लैंग्वेज बोलूं, मोदी सरकार की जो विधायिका उसकी बात करें तो भैया मोदी सरकार जो है उसकी जो संसद है, कहाँ है संसद? क्योंकि उसके संसद में तीन पार्ट हैं। अगर देखोगे जो केंद्र सरकार है, मोदी, इसलिए मैंने बोल दिया ताकि आप लोग समझ पाएं, ठीक है। भैया जो मोदी, नरेंद्र मोदी की सरकार है, उन, हम उनकी बात करें, ओनली नरेंद्र मोदी की बात करें तो नरेंद्र मोदी की सरकार है, उनकी भी क्या है, वो लोग भी चुन एक संसद में गए हैं, तो उनकी संसद के तीन पार्ट हैं। पहले पार्ट में क्या राष्ट्रपति, यानी सरकार, यानी कैसे संसद का पहला जो पार्ट है राष्ट्रपति होता है। वही संसद में कोई भी कानून बनता है तो लोकसभा में पास होगा, राज्यसभा जाएगा, और फिर जब तक राष्ट्रपति साइन नहीं करेगा ना तब तक कानून बन ही नहीं सकता। इस देश में कोई भी कानून हो, ठीक है, लोकसभा भी पास कर दे, राज्यसभा में पास भी हो जाएगा, जब तक राष्ट्रपति उस पर साइन नहीं करेगा, अपना नाम नहीं लिखेगा, तब तक कानून कोई बन नहीं सकता, कोई अध्यादेश भी नहीं आ सकता। इसलिए कह सकते हो कि जो हमारी संघीय विधायिका है, यानी कह सकते हैं कि जो हमारी सेंट्रल विधायिका है, केंद्र, केंद्रीय विधायिका है, उसमें पहला पार्ट क्या राष्ट्रपति होता है, ठीक है। जो देश का राष्ट्रपति होगा वो बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा, हमारी संसद के दो सदन हैं, पार्लियामेंट के दो सदन। आप सबको पता लोकसभा, लोकसभा का तो चुनाव होता, आप सबको पता होगा कि जब पूरे देश में 2019 में चुनाव होता, अब फिर 2024 में चुनाव होने, यानी जब सांसद का जो चुनाव होता है उसको हम बोलते हैं, ठीक है। आपको पता कि संसद का जो, सांसद का जो चुनाव होता है उसको हम, सांसद जो होते हैं लोकसभा में जाते हैं। तो 543 जो लोग हैं वह संसद में बैठते हैं, और संसद की किस पार्ट में बैठते हैं? लोकसभा। लोकसभा का मतलब होता है कि जो लोगों का नेतृत्व करती है, आम पब्लिक, आम आवाम का जो नेतृत्व करती है उसको हम लोकसभा बोलते हैं। तो लोकसभा में क्या होती है? लोकसभा होती है, यानी संसद का जो दूसरा पार्ट है क्या? लोकसभा। लोकसभा को निम्न सदन भी बोला जाता है, ठीक है। लोकसभा भंग भी की जा सकती है भाई, जब देश में इलेक्शन होने वाला होता है 5 साल के बाद लोकसभा भंग हो जाती है, ठीक है। लोकसभा के जो सदस्य होते हैं 5 साल के लिए चुने जाते हैं। लोकसभा में जो सरकार बहुमत में रहती है उसी की गवर्नमेंट भी बनती है। जैसे आपको पता होगा कि लोकसभा में बीजेपी के 300 से ज्यादा लोग जीत करके आए हैं, इसलिए आप देखें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बने हुए हैं, ठीक है। उसी लोकसभा। एक और रहता है राज्यसभा।
राज्यसभा की अगर बात करें तो राज्यसभा कह सकते हैं कि जो राज्यों के लिए, यहाँ पर राज्यों के जो लोग होते हैं वो चुन सेलेक्ट करके जाते हैं। राज्यसभा में भी इनको भी सांसद ही बोलते हैं, लेकिन लोग राज्यसभा के सांसद, राज्यसभा में लगभग अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर 245 के आसपास सीटें बनी हुई, ठीक है। राज्यसभा में होती है, हर राज्य की जनसंख्या के आधार पर वहाँ पर सीटें डिसाइड की जाती हैं। तो जो हमारी जो हमारी संसद है, संसद के तीन पार्ट हैं। कौन कौन से पार्ट हैं? पहला पार्ट है हमारा जो है वो राष्ट्रपति है, दूसरा पार्ट हमारा लोकसभा है, तीसरा पार्ट हमारी लोकसभा है, तीसरा क्या है, राज्यसभा है। इन तीनों को मिला करके हमारी जो केंद्रीय संसद है वो बनती विधायिका, यानी जहां पर कानून बनता है। कोई भी कानून चाहे लोकसभा में आएगा फिर राज्यसभा में जाएगा, कोई कानून राज्यसभा में आएगा फिर लोकसभा में, तो कोई भी कानून अगर राज्यसभा में पास होगा, लोकसभा में पास हो जाएगा, फिर राष्ट्रपति उसको साइन कर देगा और पूरे देश में वही कानून लागू है। कोई भी कानून हो, सब ऐसे कानून ही बनते हैं, ठीक है। उसके बाद हम बात करेंगे राज्य विधा, राज्य, राज्यसभा। मैंने बताया राज्यसभा की भी कुछ शक्तियां होती हैं, राज्यसभा जिस प्रकार से काम करती है, तो ये हमारी क्या होती है, संघीय विधायिका, ठीक है। तो विधायिका में क्या पीठासीन अधिकारी होते हैं, जैसे आप सबको पता होगा ना, लोकसभा होती है, लोकसभा अध्यक्ष होता ना, सबको पता लोकसभा के अध्यक्ष कौन है, ओम बिरला जी है ना। तो लोकसभा जो होती है इसका एक अध्यक्ष चुना जाता है, ठीक है, जो लोकसभा की कार्रवाइयों का संचालन करता है। आप लोग देखते नहीं, जैसे लोकसभा में कोई खड़ा होता है, ठीक है, लोकसभा में कोई खड़ा होता है तो बोलता नहीं माननीय अध्यक्ष जी, यानी कोई भी सांसद अगर लोकसभा में बोलता है तो जो वहां का पीठासीन अधिकारी है, जो जिनको हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं स्पीकर, मोस्टली हम क्या है ओम बिरला जी हैं, इस प्रेजेंट टाइम में स्पीकर हैं। तो क्या होते हैं, संसद की कार्रवाई चलाने के लिए हम इसको चुनते हैं। और दूसरा जो है राज्यसभा का सभापति, राज्यसभा का जो सभापति होता है वो राष्ट्रपति होता है, ठीक है। अगर राष्ट्रपति नहीं रहेगा तो उसका कह सकते हैं उसके किसी राज्यसभा के एक मेंबर उसको भी बनाया जाता है। लेकिन राज्यसभा का कैसे सभापति कौन होता है, जो देश का उपराष्ट्रपति होगा वही राज्यसभा का क्या होगा, सभापति होता है, ठीक है। अब बात करेंगे विधायिका की प्रक्रिया। जो विधायिका होती है अगर आप देखेंगे तो हर प्रकार का कानून बनाती है, ठीक है। लेकिन जो धन विधेयक होता है, ठीक है, देखिए जो धन विधेयक होता है यानी किसी प्रकार का जिसमें टैक्स लग रहा है या उसमें कोई टैक्स वसूला जाएगा, उसको हम धन विधेयक बोलते हैं। यानी जिसमें भी भैया पैसे की बात की गई है, पैसा लिया जाएगा, पैसा दिया जाएगा, इस प्रकार की है। तो इस प्रकार के जो विधेयक होते हैं ये डायरेक्ट लोकसभा में लाए जाते हैं और राज्यसभा इनको रोक नहीं सकती है, ठीक है। राज्यसभा सिर्फ चौदह दिन तक इनको रोक सकती है, उसके बाद राज्यसभा को पास ही करना पड़ेगा। तो धन विधेयक का मतलब होता है कि ऐसा कानून जिसमें पैसे की बात हो, या तो उस पर कोई टैक्स लग रहा हो, टैक्स हटाया जा रहा हो, या टैक्स कलेक्शन की बात हो, उसको हम क्या बोलते हैं, धन विधेयक बोला जाता है, ठीक है।
राज्य विधायिका क्या होती है? जैसे हमारे राज्य हैं, जैसे हरियाणा है, पंजाब है, यूपी है, बिहार है, राजस्थान है, तो वहां भी एक असेंबली होती है, विधानसभा होती है ना। तो विधानसभा की भी कई सारे अधिकार होते हैं। विधानसभा अपने राज्य के लिए कानून बना सकती हैं। विधानसभाओं की भी कई सारी शक्तियां होती हैं जो अलग अलग प्रकार के क्या करती हैं, वह कानून बनाती हैं, ठीक है। विधायिका का मतलब कह सकते हो कानून बनाने की संसद या हमारी विधानसभाएं हैं, और विधायिका में क्या होता है, कानून बनाया जाता है, नियम कानून बनते हैं, लॉ बनते हैं, ठीक है। हेलो, क्या है कार्यपालिका। कार्यपालिका का मतलब यही जो काम को करवाती है, कार्यपालिका, ठीक है। तो कार्यपालिका मूलतः दो प्रकार की होती है, ठीक है। अगर आप देखेंगे तो एक देखोगे जो कार्यपालिका, जैसे प्रधानमंत्री का कार्यपालिका, कार्यपालिका यानी कैबिनेट होती नहीं, जैसे केजरीवाल की सरकार है तो केजरीवाल का बहुत सारा मंत्री है उसकी, उसी प्रकार के नरेंद्र मोदी की सरकार है उसमें आप तुम लोग देखते नहीं, नितिन गडकरी हैं, जैसे आप तुम देखोगे बहुत सारा मंत्री लोग होता है, रक्षा मंत्री है या कृषि मंत्री है या निर्मला सीतारमन जो है फाइनेंस मिनिस्टर हैं, इस प्रकार के मंत्री होते हैं। तो ये भी एक प्रकार की कार्यपालिका है। ये अगर आप देखेंगे तो जो हमारी केंद्रीय कार्यपालिका होती है, केंद्रीय कार्यपालिका में देखोगे उसमें प्रधानमंत्री मेन होता है और बाकी जो मंत्री होते हैं। कार्यपालिका का मतलब होता है कि जो चलवाते हैं सरकार के नियम, जो जैसे मैंने बोला कि जैसे संसद ने तो कानून बना दिया, तो भैया कानून को लागू कौन करवाएगा, इंप्लीमेंट कौन करवाएगा, लागू यानी कार्यपालिका क्या करती है, कानूनों को लागू करवाती है। जैसे मान लो सरकार ने कानून बना दिया तो जो अन्य लोग होंगे, जैसे मान लो कोई हेल्थ यानी हेल्थ सेक्टर का मामला है, ठीक है, जो स्वास्थ्य मंत्री होगा वो स्वास्थ्य मंत्रालय में आएगा और फिर स्वास्थ्य मंत्रालय उन चीजों को देखेगा। तो कह सकते हैं कि कार्यपालिका क्या करती है, कानूनों को लागू करवाती है। और कार्यपालिका भी दो प्रकार की होती है, एक तो हमारी देश की जो कार्यपालिका है, अगर आप देखते हैं जैसे नरेंद्र, जैसे आप कार्यपालिका में देखें जो कैबिनेट की कार्यपालिका होती थी, आईएएस और आईपीएस को भी हम कार्यपालिका में, ये अस्थायी कार्यपालिका हम इसको बोलते हैं, ठीक है। तो जैसे अगर आप देखेंगे तो इसी में राष्ट्रपति की बात की गई, तो कई बार एग्जाम में आ सकता है राष्ट्रपति को पूछ सकते हैं, तो राष्ट्रपति की उम्र कितनी होनी चाहिए इलेक्शन के लिए, राष्ट्रपति का चुनाव चुनाव क्या होता है। तो मैं बता दूं राष्ट्रपति बनने के लिए क्या होनी चाहिए, आपको भारत का नागरिक होना चाहिए, ठीक है। दूसरा क्या होना चाहिए, राष्ट्रपति बनने के लिए भाई आपको कम से कम पचास लोगों ने सपोर्ट किया, आप तभी राष्ट्रपति के चुनाव में खड़े हो सकते हैं, ठीक है। या आपकी उम्र पैंतीस साल से अधिक होनी चाहिए राष्ट्रपति बनने के लिए, योग्यता है। राष्ट्रपति चुनाव की एक अलग प्रक्रिया चलती है जिसे हम एकल संकरण मत पद्धति बोलते हैं, ठीक है। राष्ट्रपति का कार्य और पद क्या, तो राष्ट्रपति का राष्ट्रपति का जो कार्य होता है आप सबको पता कि जो देश में कानून बनते हैं उसमें मूलतः वो साइन करता है और देश का सर्वोच्च होता है, ठीक है, राज्य का प्रतिनिधि होता है। राष्ट्रपति को अगर आप देखोगे तो राष्ट्रपति को हटाया भी जा सकता है, ठीक है, यानी उसके खिलाफ लोकसभा राज्यसभा में कानून ला करके, ठीक है, राष्ट्रपति। उसके बाद हम बात करें राष्ट्रपति की शक्तियां, तो राष्ट्रपति की जो शक्तियां होती है आपातकालीन शक्तियां। राष्ट्रपति कहीं पर भी राष्ट्रपति शासन लगा सकता है, जैसे आप सब देखते होंगे राष्ट्रपति इमरजेंसी लगा सकता है, यानी जो भी काम है वो राष्ट्रपति के साइन से होता है।
काम तो सरकार करती है, काम तो प्रधानमंत्री करते हैं, लेकिन जब तक राष्ट्रपति साइन नहीं करेगा तो राष्ट्रपति की क्या तीन प्रकार आपातकालीन शक्तियां। जैसे अगर मैं बात करूं, जैसे देश में इमरजेंसी लगेगी तो राष्ट्रपति साइन करेगा, जैसे कहीं पर राष्ट्रपति शासन करेगा तो राष्ट्रपति साइन करेगा, ठीक है। नाम उसका होता है, काम सरकार करती है। तो राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्ति है, इसको जरूर। अब हम बात करें प्रधानमंत्री के कार्य क्या, तो भैया प्रधानमंत्री जो होता है उसकी एक कैबिनेट होती है। जैसे मैंने बोला कि जैसे नरेंद्र मोदी जी हैं तो उनकी एक कैबिनेट है, उसमें जैसे राजनाथ सिंह है, निर्मला सीतारमन है, और भी बहुत सारे लोग मंत्री लोग उसमें भरे पड़े हैं, ठीक है। जैसे आप देखेंगे रो, रेलवे मिनिस्टर हैं, ठीक है, जैसे आप एजुकेशन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान जी को आप देखते होंगे, या जैसे आप वहाँ पर और भी बहुत सारे मंत्री को देखते हो, तो ये प्रधानमंत्री की कैबिनेट होती है, ठीक है। उसमें भी दो तीन प्रकार के मंत्री होते हैं। एक होते हैं कैबिनेट मंत्री, यानी जिनको पूरा मंत्रालय होता है उनके अंडर में। दूसरे होते हैं राज्य मंत्री। राज्य मंत्री क्या होता है, कैबिनेट मंत्री का सपोर्ट करते, समर्थन करते, यानी उनके हर मंत्रालय में दो, एक तो जो कैबिनेट मंत्री होता है और एक उनका सहायक होता है जिसे हम राज्य मंत्री। एक होता है स्वतंत्र प्रभार, स्वतंत्र प्रभार के मंत्री, जिनको हम क्या बोलते हैं, इंडिपेंडेंट चार्ज है उनके पास, ठीक है। तो मंत्री ये होते हैं। और ये प्रधान प्रधानमंत्री का काम क्या था, तो भाई प्रधानमंत्री का काम होता है कि लोकसभा का नेता होता है प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री क्या होते हैं कि सरकार का मुखिया होता है प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री की बात है कि वो राष्ट्रपति से कई बार से सलाह भी लेता है, ठीक है। प्रधानमंत्री राष्ट्रपति को सलाह भी देते हैं। प्रधानमंत्री देखोगे तो देश की आ, देश की बात करोगे, लोकसभा का नेता होता है या कैबिनेट की कार्रवाई करता है, ठीक है, अपने कैबिनेट का वो प्रधान होता है, ठीक है। दूसरा अगर प्रधानमंत्री की बात करो तो प्रधानमंत्री का जिम्मेदारी भी होती है कि वो जनता के प्रति जवाबदेह है, जनता या लोकसभा, प्रधानमंत्री किसके प्रति जवाबदेह है, लोकसभा के प्रति उसकी जवाबदेही प्रधानमंत्री की, ठीक है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अगर संसद में अगर कोई सांसद पूछता है प्रधानमंत्री जी ये काम क्यों नहीं हो रहा है, प्रधानमंत्री जी इस योजना में कितना पैसा लगा है, तो उनका कोई ना कोई मंत्री उसका जवाब देगा। यानी क्या कह सकते हो कि सरकार की जवाबदेही है, प्रधानमंत्री क्या है, उत्तरदायी है। किसके प्रति उत्तरदायी है प्रधानमंत्री, किसके प्रति रिस्पॉन्सिबिलिटी है, लोकसभा के प्रति प्रधानमंत्री रिस्पॉन्सिबल होता है। प्रधानमंत्री के कई सारे कार्य आप में बुक में जरूर लिखा होगा, तो इन सारे उनके कामों को जरूर भाई प्रधानमंत्री के कार्य क्या होते हैं इसको इंपॉर्टेंट है, जरूर पढ़ के जाना। प्रधानमंत्री क्या करता है, मंत्री पर अपनी मंत्री परिषद बनाता है, किसी को मंत्री बनाना तो वही बनाएगा, किसको मंत्री हटाना वही सारे काम करता है। जो जो भी जिनको मंत्री बनाता है, किसको एजुकेशन मिनिस्टर बनाना है, किसको रेल मंत्री बनाना है, किसको कपड़ा मंत्री बनाना है, किसको ए, कुछ भी बनाना है किसी प्रकार का, तो वही सबको मंत्री बनाता है। मंत्रियों को हटाने की भी पावर प्रधानमंत्री के पास होती है। प्रधानमंत्री लोकसभा का नेता या लोकसभा का नेतृत्व करता है। प्रधानमंत्री राष्ट्रपति और जो उसकी कैबिनेट है उसमें एक कड़ी का काम करता है। प्रधानमंत्री अपने कैबिनेट का लीडर होता है। प्रधानमंत्री जितने भी विभाग विभाग होते हैं उन सभी विभागों को निगरानी करता है। प्रधानमंत्री जो होता है राष्ट्रपति का सलाहकार होता। राष्ट्रपति को अगर कोई काम करना है तो प्रधानमंत्री जाकर सलाहकार मतलब सलाह देना, ठीक है, माने ना माने अलग बात है, ठीक है। राष्ट्रपति की अगर बात करोगे, सॉरी प्रधान प्रधानमंत्री की बात करूं भाई, अगर कहीं गलती से राष्ट्रपति बोल दिया होगा, ठीक है, तो राष्ट्रपति जो, सॉरी प्रधानमंत्री जो होता है वह राष्ट्रपति को सलाह देता है। प्रधानमंत्री जो होता है वो लीडर ऑफ नेशन होता है, देश का नेता होता है और अपने दल का भी नेता होता है। तो ये प्रधानमंत्री के क्या है, सारे कार्य हैं, इसको जरूर याद करके जाना, ये कई बार आ भी आ भी सकता है, ठीक है। इतना जो इंपॉर्टेंट है वो मैंने आपको बता दिया, जो आपका चैप्टर नंबर क्या है, एट, ठीक है। देखिए नेक्स्ट चैप्टर क्या है, chapter number nine. Chapter number nine क्या है, कार्यपालिका। कार्यपालिका मतलब हमारे जो न्यायालय होते हैं। न्यायालय अगर आप देखेंगे मुख्यतः तीन प्रकार के कोर्ट होती है। पहली क्या कोर्ट क्या होती है, सबसे बड़ी, जो सबसे छोटी की बात करें सबसे पहले तो भैया सबसे छोटी कोर्ट क्या होती है, जिला न्यायालय, जिसको हम क्या बोलते हैं, सत्र न्यायालय। जैसे मान लो अगर किसी आदमी ने, किसी ने भैया किसी का मर्डर कर दिया, किसी ने चोरी कर दी, या किसी पर किसी प्रकार का आरोप लगता है, तो सबसे पहले उसका मुकदमा कहाँ जाता है, जिला न्यायालय। यहाँ यहाँ का जो सिविल कोर्ट होगा, यानी डिस्ट्रिक्ट में जो जिला न्यायालय वहां पर उसका मामला जाएगा, ठीक है। अगर मान लो जिला न्यायालय में किसी को सजा हो गई, उसको पसंद नहीं कि भाई मुझे सजा नहीं होनी चाहिए तो मैं तो बेकसूर हूं, तो आगे जाकर के वो कहाँ जाएगा, हाई कोर्ट में अपील कर सकता है, ठीक है। हाई कोर्ट कह सकते हो कि जो राज्य होता है उसके अंडर में काम करता है, ठीक है। उस हर हर राज्य में हाई कोर्ट बने हुए हैं, ठीक है। तो हाई कोर्ट होता, यानी जैसे मान लो आप आप जो आपकी जिला न्यायालय है, आपका वहां पर मुकदमा चला, आपने मुकदमा लड़ा, आप मुकद आ, आप जो जज ने फैसला सुनाया आप उसे संतुष्ट नहीं है, तो आप कहाँ पर जाएंगे, सीधा हाई कोर्ट में अपील करेंगे। अपील का मतलब आपने वहां पर अर्जी दी, यानी क्या दूसरे पर क्या था भैया, हमारा हाई कोर्ट आता है, ठीक है। और मोस्टली इस बुक में इंपॉर्टेंट हाई कोर्ट है। तो हाई कोर्ट क्या है, एक प्रकार से कह सकते हैं बहुत इंपॉर्टेंट कोर्ट होता है। और पूरे जो राज्य होता है, जैसे हरियाणा है तो हरियाणा पंजाब हाई कोर्ट एक ही हाई कोर्ट है, उसी प्रकार से दिल्ली हाई कोर्ट, वर्ग यूपी में देखोगे तो वहां पर भी हाई कोर्ट है, बिहार में, राजस्थान में, उड़ीसा में, कश्मीर में, हर जगह पर क्या है, हर राज्य का अपना अपना हाई कोर्ट होता है, ठीक है। स्टेट लेवल पर हाई कोर्ट होता है। उसके बाद मान लीजिए अगर किसी का मामला हाई कोर्ट में चला गया, हाई कोर्ट में मान लो उसने मर्डर कर दिया था, हाई कोर्ट ने बोला तो भैया इसको तो फांसी की सजा है, फांसी पर चढ़ा दो, ठीक है। लेकिन जिसको फांसी हुई है वो फांसी से संतुष्ट नहीं है, वो कहता नहीं नहीं मैं तो बेकसूर हूँ, ठीक है। फिर क्या करेगा, वो सीधा जाकर के सुप्रीम कोर्ट में, यानी देश की जो सबसे बड़ी अदालत है हम उसको क्या बोलते हैं, सुप्रीम कोर्ट, यानी सर्वोच्च न्यायालय बोलते हैं। यानी सर्वोच्च न्यायालय में भी वो क्या कर सकता है, अपनी अर्जी लगा सकता है। तो यानी तीन प्रकार की हमारी क्या होती हैं, न्यायालय होते हैं, अदालतें होती हैं। और खास तौर से हम इसमें सर्वोच्च न्यायालय यानी हाई कोर्ट और उच्च न्यायालय यानी सॉरी सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट और उच्च न्यायालय हाई कोर्ट की बात करें तो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो सर्वोच्च न्यायालय, तो सबसे पहले सर्वोच्च न्यायालय की नियुक्ति संरचना कैसे है, तो सर्वोच्च न्यायालय में देखेंगे तो एक मुख्य जज होते हैं। अभी सर्वोच्च न्यायालय के पता जज कौन है? मुख्य चीफ जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ हैं, ठीक है। अगर आपको पता होगा तो डी वाई चंद्रचूड़ बने हुए हैं जो अब चीफ जस्टिस हैं इंडिया के, ठीक है। तो जो सर्वोच्च न्यायालय का एक तो मुख्य न्यायाधीश होता है और कम से कम तीस जो होते हैं अन्य न्यायाधीश होते हैं। जो सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश जज होता है वह लगभग कितने वर्ष तक, अगर आप देखेंगे तो पैंसठ वर्ष तक वो, सॉरी बासठ वर्ष तक, ये क्योंकि थोड़ा मुझे देखना पड़ेगा तभी क्लियर बता। सर्वोच्च न्यायालय का जो जज होता है ये कब तक बना रह सकता है? पैंसठ वर्ष की आयु तक बने रहते हैं। सर्वोच्च न्यायालय का जो जज होता है इसको वेतन मिलता है और सर्वोच्च न्यायालय के कई सारे क्षेत्राधिकार होते हैं। जैसे मान लो सर्वोच्च न्यायालय में कौन कौन सा मामला है, हाई सुप्रीम कोर्ट में कौन सा मामला, सुप्रीम कोर्ट की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट में कौन सा मामला है, बड़े बड़े जो मामले होते हैं जो हाई कोर्ट में डिसीजन हो गया बाद में चले जाते हैं। जैसे किसी का मौलिक अधिकार का हनन हो गया, मूल अधिकार का, फंडामेंटल राइट का, तो भी सर्वोच्च न्यायालय उसकी सुनवाई करेगा। जब कहीं पर दो राज्य, जैसे मान लो कि दिल्ली और पंजाब है, दो सरकारें लड़ रही हैं, तो सीधा मामला कहाँ पर जाएगा? हाई कोर्ट में मामला जाएगा। अगर मान लो कोई केंद्र सरकार है और राज्य सरकार में कोई विवाद है, ये मामले हाई कोर्ट में जाएंगे। यानी बड़े मामले जो होते हैं ज़्यादातर कहाँ जाते हैं, सॉरी हाई कोर्ट बोला, हाँ ठीक है, सुप्रीम कोर्ट, ठीक है भाई, सॉरी ठीक है, सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं, यानी सर्वोच्च न्यायालय में जाएगा, ठीक है। उसके बाद हमारा क्या है, सर्वोच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार। सर्वोच्च न्यायालय के क्या कौन कौन सा क्षेत्राधिकार है? आरंभिक क्षेत्राधिकार, यानी नॉर्मल जो क्षेत्राधिकार होते हैं। फिर अपील, उसमें जो अपील की जाती है, परामर्शवादी क्षेत्र, यानी जो सुप्रीम कोर्ट है, सॉरी सुप्रीम कोर्ट है किसी को सलाह भी दे सकता है, परामर्श भी दे सकता है। दूसरा न्यायिक समीक्षा, सुप्रीम कोर्ट किसी भी कानून की समीक्षा कर सकता है, उसका एनालिसिस कर सकता है, कानून गलत है या सही है, अगर उसको लगे कि कानून गलत है जीरो कर देगा, ठीक है। उसके बाद हमारे क्या है उच्च है, इसमें अगर मेरी बात करोगे ना तो एक काम करना, सर्वोच्च न्यायालय अच्छे से पढ़ के चला जाना भैया मेरे, ठीक है। उसके बाद उच्च न्यायालय हाई कोर्ट तो मैं बता ही देता हूँ, हाई कोर्ट छोटा, हाई कोर्ट का गठन अगर आप देखेंगे तो हाई कोर्ट जो होता है वो हाई कोर्ट का भी गठन किया, तो हाई कोर्ट में भी एक मुख्य न्यायाधीश होते हैं और अन्य न्यायाधीश भी वहाँ पर भी होते हैं, ठीक है। तो उसका जो क्षेत्राधिकार होता है उसका, इसका जो क्षेत्र है, जैसे यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो राज्य में अगर कोई बड़ा विवाद हो जाता है उसकी सुनवाई करता है, या अगर आप देखेंगे कहीं पर मौलिक अधिकार का हनन हो गया तो उसकी यही हाई जो हाई कोर्ट होता है सुनवाई करता है। हाई कोर्ट में कई सारे, अगर सरकार भी कई बार मुकदमे हाई कोर्ट में लड़ती है तो हाई कोर्ट भी देखें तो मूलतः दो न्यायालय बहुत इंपॉर्टेंट है, हाई कोर्ट है और सुप्रीम कोर्ट। इससे नीचे भी न्यायालय होता है जिसको हम जिला सत्र न्यायालय बोलते हैं, जिसको कई बार हम सेशन कोर्ट या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट भी बोला जाता है, लेकिन उसमें इसकी बात की गई दो न्यायालय की हम बात की, हमने सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट की बात की है। तो सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट का निर्माण कि कैसे किया गया है, इसका गठन कैसे होता है, इनको वेतन कितना मिलता है, इनके कौन-कौन से क्षेत्राधिकार हैं, यही बहुत इंपॉर्टेंट है। क्षेत्राधिकार यानी कौन-कौन से मामले में फैसले सुना सकते हैं, ठीक है, कहाँ यानी इन इनके अदालत में कौन-कौन से मामले लेकर के लोग जाते हैं, ठीक है। जैसे मान लो कि हाई सुप्रीम कोर्ट में कौन सा मामला जाता है, भाई जो बड़े-बड़े मामले होते हैं देश के, वो बड़े-बड़े मामले जाते हैं, या कहीं पर दो सरकारें लड़ रही हैं, या केंद्र सरकार या राज्य सरकार लड़ रही है, या कोई जल का विवाद है, पानी का विवाद है राज्य के बीच में, इस प्रकार के लड़ाई झगड़े बहुत जाते हैं आप देखेंगे। या कहीं पर हाई कोर्ट में फैसला डिसीजन हो गया है, वो सुप्रीम कोर्ट में चला जाता है। अगर मैं बात करूँ जो उच्च न्यायालय यानी हाई कोर्ट है, वहाँ पर कौन कौन से मामले जाते हैं, मूलतः जो जिला न्यायालय होता है यहाँ पर जो फैसले सुना दिए जाते हैं, वहाँ पर अगर कोई संतुष्ट नहीं है वो जाकर के हाई कोर्ट में क्या करता है, अपील कर सकता है। अगर किसी व्यक्ति के मौलिक अधिकार का हनन हो सकता है तो व्यक्ति भी जाकर के हाई कोर्ट में अपील कर सकता है कि कहाँ कर सकता है, हाई कोर्ट में वो जाकर के अपनी सीधी अर्जी लगा सकता है। ये इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। नंबर टेन, चैप्टर नंबर टेन में है जाति, वर्ग और जनजाति। भैया जाति क्या होती है सबको पता है, यानी हम देखो सबसे पहले हमारा वर्ग की बात करते हैं। तो वर्ग में अगर आप देखोगे तो हमारे देश में क्या मूलतः सबसे भैया क्या पहले ब्राह्मण होते थे, फिर क्षत्रिय होते थे, वैश्य होते थे, शूद्र होते थे। लेकिन हमारा जो देश है जातियों में बटा हुआ समाज है। किसमें बाटियों बटा हुआ समाज है? हमारा देश जातियों में बटा हुआ है। जैसे आप देखोगे यादव हैं, अब लुहार हैं, बढ़ई हैं, कुम्हार हैं, धोबी हैं, इस प्रकार के कई सारी हमारे देश में क्या होती है भाई, जातियां होती हैं, ठीक है। और जाति के आधार पे क्या होता है, हमारे देश में भेदभाव भी होता है। और जाति के आधार पर क्या किया गया है हमारे देश में, अगर आप देखें आरक्षण भी जाति के आधार पर दिया गया है। आप सबको पता कि जाति के आधार पर क्या दिया गया, आरक्षण भी दिया गया है। तो जाति क्या है हमारे देश में, हमारे समाज में जाति बहुत बड़ी चीज़ है, ठीक है। यानी जाति क्या होती है, ज़्यादातर आप देखें जो व्यक्ति जिस समाज में जन्म ले लेता है उस वो उस व्यक्ति को उस जाति का क्या कह सकते हैं, माना जाता है। यानी जन्मजात जिसको प्रदान कर दी जाती है क्या होती है भैया, जाति होती है। जाति के आधार पर अगर आप देखें तो भेदभाव भी होता है समाज में, छुआछूत, भेदभाव, इस प्रकार की चीज़ें तो बहुत पहले हमारे समाज में होती थी भाई। जाति जाति के आधार पर भेदभाव होता था हमारे देश में, ठीक है। लेकिन जब हमारा देश आज़ाद हुआ, स्वतंत्र हुआ, तो जो छुआछूत थी, भेदभाव था, इसको समाप्त कर दिया गया। और जाति के आधार पर अगर आप देखें तो आरक्षण की नीति लागू की, जो S C caste, S C, S T, O B C जो हैं, इनके लिए भी कह सकते हैं कि अगर आप देखें आरक्षण है ताकि इनको भी बराबरी का मौका मिले। यानी एस सी का मतलब शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल कास्ट पता क्या होता है? शेड्यूल कास्ट मैं थोड़ी सी बता देता हूँ। शेड्यूल कास्ट का मतलब होता है कि ऐसी जातियाँ जो समाज में तो थी, समाज की मुख्य धारा से जुड़ी थी, ठीक है, लेकिन उनके साथ क्या होता था, सामाजिक रूप से भेदभाव होता था। एसटी यानी शेड्यूल ट्राइब, शेड्यूल ट्राइब का मतलब होता है कि ऐसी जातियां जो समाज से जुड़ी हुई नहीं थी। जैसे अगर मैं बात करूँ, जैसे जैसे आदिवासी हैं, ठीक है, या बंजारे वंजारे होते हैं जो जंगल वंगल में भैया मेरे रहते हैं, यानी ये समाज से जुड़े नहीं थे, लेकिन इनको समाज से मुख्य धारा में लाने के लिए क्या क्या किया जा काम करते हैं, काम किया जाता। एक जात और भी है ओबीसी, यानी other backward class. Other backward class में ज़्यादातर जैसे जैसे अगर मैं बात करूँ, जैसे यादव हैं, ये लोग आते हैं, बड़ई हैं, कुम्हार हैं, लुहार हैं, ज़्यादातर, लेकिन कुछ इसमें एस सी एस टी में भी आते थे। तो मुस्ला मुख्यतः मुझे ओबीसी में मोस्टली यादव का नाम याद आता है, और भी कई सारी जातियाँ हैं जो ओबीसी में आती हैं, ठीक है, तो ओबीसी हैं। और ऊपर जो है जनरल कास्ट में अगर आप देखेंगे तो वहाँ पर जनरल कास्ट में मुख्यतः तीन जातियाँ आती हैं, जैसे ब्राह्मण है, क्षत्रिय, क्षत्रिय में राजपूत भी आ जाते हैं, ठीक है, दोनों सिंगल ही, ठीक है। और तीसरे क्या आते हैं, अगर आप देखेंगे जो बनिया होते हैं, या कई बार इसमें सुनार जो होते हैं वो भी कई बार जर्नल में काउंट किए जाते हैं कहीं कहीं पर, लेकिन खास तौर से जर्नल में कौन लोग आते हैं, ब्राह्मण आते हैं, क्षत्रिय आते हैं, और एक जो वैश्य जाति है इसको भी जर्नल में ही काउंट किया जाता है। अब कोई राज्य में भाई इसको ओबीसी में डाल दिया वो तो अलग बात है, लेकिन जाति है, और जाति के आधार पर हमारे देश में क्या था, बहुत ज़्यादा भेदभाव होता था, ठीक है, और इसीलिए हमारे देश में क्या भाई जाति के आधार पर कई सारे आंदोलन हुए, जन आंदोलन, ताकि जाति के आधार पर जो भेदभाव होता था सबको पता छुआछूत, और बाद में देखो जब देश आज़ाद हुआ तो उसमें छुआछूत का अंत कर दिया, अस्पृश्यता का अंत कर दिया, जाति के आधार पर किसी के प्रकार से भेदभाव नहीं किया जा सकता है, किसी को जाति सूचक सूचक शब्द नहीं बोला, नहीं उसको जाति का नाम लेकर के बोला नहीं जा सकता है, ठीक है। तो इस प्रकार की चीज़ें जाति और वर्ग। जनजाति क्या होती है, जनजाति यानी जो लोग मुख्य धारा में नहीं जुड़े हैं, जैसे आदिवासी वादी है, जैसे अगर मैं बात करूँ, जैसे आप देखोगे जैसे उड़ीसा है, ठीक है, या झारखंड है, बंगाल है, यहाँ पर सुना नहीं आदिवासी इलाके हैं। उसी प्रकार से जो हमारे जैसे असम है, मेघालय है, नागालैंड नागालैंड है, त्रिपुरा है, मणिपुर, यहाँ पर भी जनजातियाँ होती हैं जो मुख्यतः जंगलों में रहती हैं। इनका अलग ही कल्चर होता है, इनका अलग ही खान पान होता है, इनका अलग ही, जैसे द्रौपदी मुर्मू है तो इन क्या है, राष्ट्रपति हमारे देश के बने, ये आदिवासी हैं। तो आदिवासियों को भी क्या माना जाता है, जनजाति हैं, यानी जो लोग मुख्य धारा से नहीं जुड़े हैं, जनजाति यानी जो ट्राइबल लोग हैं, ज़्यादातर हम उसमें आते हैं। जनजाति कहाँ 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 पर जनजातियाँ पाई जाती हैं, मध्य प्रदेश, बंगाल, ठीक है, झारखंड, उड़ीसा, उसी प्रकार से उड़ीसा में पाई जाती है, बंगाल में पाई जाती हैं। और जो हमारे सात राज्य हैं, ठीक है, जैसे मणिपुर है, मेघालय है, नागालैंड है, त्रिपुरा है, यहाँ पर भी जनजातियाँ पाई जाती हैं। इन यहाँ पर जनजाति को जैसे आप सबने जैसे भील है, गोरो है, खासी है, ये सारी जो जाति हैं, ये सारी जनजातियाँ होती हैं जो जंगलों में निवास करती हैं। इनका अलग अलग खान पान होता है, इनका अलग अलग पहनावा होता है, इनका अलग अलग ट्रेडिशन होता है, इनका अलग अलग शादी पद्धति, पूजा पद्धति, या इनके अलग अलग देवता होते हैं। जनजातियाँ ज़्यादातर जंगलों में क्या करती हैं भाई, निवास, उसको हम क्या बोलते हैं, जनजाति बोलते हैं। जनजातियों का फैलाव भी अपने देश में अलग अलग राज्य में, अलग हर राज्य में, हर स्टेट में देखोगे तो अलग अलग जनजाति वहाँ पर क्या करती हैं, निवास करती हैं। तो जाति, जो जाति को कह सकते हैं जो लोग भैया समाज से जुड़े हुए थे, देश यानी समाज के अंदर रहते थे, लेकिन उनके साथ छुआछूत होता था। जनजाति जो लोग समाज में तो रहते नहीं थे, जंगल वंगल में कहीं पड़े हुए थे, जंगल में रहते, यानी उनके लिए जल जंगल जमीन बहुत इंपॉर्टेंट है। सुनना नहीं होगा आदिवासी के लिए भाई जल है, जंगल जमीन है, यानी वो कहते हैं जंगल ना कटे, वो जंगलों में ही रहते हैं।
ठीक है, उनके लिए जंग, जल जंगल जमीन बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन जो जातिवाद है, जातिवाद क्या था, समाज में था, सोसाइटी में था, जैसे दलितों के साथ अत्याचार होता था, जिसको हम शेड्यूल कास्ट में लोग आते हैं, ठीक है, दलित हैं या अन्य जो जातियां हैं इनके साथ, इस जाति क्या जाति में आते हैं। और जाति के आधार पे अगर आप देखेंगे तो आरक्षण भी दिया गया है ताकि उनको मुख्य धारा से जोड़ा जा सके या उनको भी एक उचित अवसर मिल सके, ठीक है। तो जाति जनजाति में मूलतः यही आपको लिख करके आना है, ठीक है। नेक्स्ट चैप्टर देखिए क्या है, chapter number eleven. Chapter number eleven के जेंडर। जेंडर का पता क्या था, जैसे एक महिला है पुरुष है, ठीक है, महिला मतलब मेल है और पुरुष मतलब फीमेल है, इसको हम क्या बोलते हैं, जैविक आधार में। जैविक आधार पे कह सकते हो कि यानी सेक्सुअल के आधार पे अगर आप बोलेंगे, सेक्स के आधार पे कह सकते हो कि यानी अगर पार्ट सेक्स पार्ट के आधार पे कह सकते हैं कि ये महिला है पुरुष है। जेंडर का मतलब होता है कि जब पुरुषों और महिलाओं को कह सकते हो इनके जेंडर के आधार पे भेदभाव होता है। जैसे महिला है तो महिला के साथ कैसे भेदभाव होता है, अगर मैं बताऊं, जैसे भाई महिला लड़की है उसको पढ़ने लिखने के मौके नहीं मिलते हैं, ठीक है, या वो घर के बाहर नहीं जा सकती है, घर की चार दीवारी में रहती है, ठीक है। जैसे महिला होती है तो जैसे कोई लड़की, जैसे आप मैं बताऊं ना, जैसे छोटी बच्ची है, छोटी गुड़िया है, उसका अगर जो छोटी बच्ची है जब उसका जन्म होता है तो उसके लोग पता लिए खिलौने भी लड़की वाले खिलौने लेकर के आते हैं। जैसे तुम देखोगे गुड़िया लेकर के आएंगे, लाल कपड़ा लेकर के, यानी जो ये लड़कियों वाले टाइप के लेकर के आते हैं। एक प्रकार का क्या भैया भेदभाव ही तो कर रहे हैं। अगर किसी का लड़का हुआ है तो वहाँ पर देखोगे गाड़ी लेकर के जाएंगे, मोटर लेकर के जाएंगे या कार वार लेकर के जाते हैं। एक प्रकार का क्या भेदभाव होता है ना। अगर किसी लड़की का जन्मदिन है तो वहाँ पर तुम देखोगे लड़की वाले गिफ्ट दिए जाते हैं। अरे भैया क्यों दे रहे हो तुम, भेदभाव ही तो है। अगर लड़के का जन्म है तो वहाँ पर भी भेदभाव है। यानी समाज जो देखो भाई एक किसी का जन्म लड़के के आधार पे हुआ है या लड़की के आधार पे उसका जन्म, लेकिन समाज किसी को लड़की बना रहा है या लड़का बना रहा है, इस भेदभाव को हम लोग क्या कहते हैं, जेंडर बोलते हैं, ठीक है। यानी जेंडर एक प्रकार की क्या है, सामाजिक स्वीकृति है। समाज ने जैसे महिला है तो महिला को, लड़की को इसने बता दिया कि तुमको घर पर रहना, तुमको खाना बनाना है, तुमको देखभाल करनी है और तुमको सिर्फ बच्चे पर बच्चे पैदा करना है। किसने बताया? अरे समाज ने बता दिया ना। अरे बच्ची जो होती है शुरू से छोटी सी रहती है, उसको खाना बनाना पकाना उसको सिखाते हैं, बाहर पढ़ने नहीं भेजने दिया जाते हैं ना। आ, क्या भाई बाहर बच्चियाँ तो लड़कियाँ जा नहीं पाते। यानी जेंडर को हम किसको बोलते हैं, समाज में जो भेदभाव होता है उसको हम क्या बोलते हैं, जेंडर। जेंडर मीन्स यानी कह सकते हैं महिला और पुरुष के आधार पे, यानी कोई महिला या पुरुष है इसके आधार पे जब भेदभाव होता है हम उसको क्या बोलते हैं, जेंडर बोलते हैं, ठीक है। जेंडर के आधार पे आप क्या कर रहे हैं, भेदभाव कर रहे हैं। जेंडर जैसे पुरुष है, जैसे लड़का है तो लड़के का जब जन्म होता है ना, लड़का छोटा थोड़ा बड़ा हो जाता है तो उसको कहते हैं भाई कमाएगा धमाएगा। लड़कों से हम कैसी अपेक्षा करते हैं, वो बाहर जा करके काम करेगा, कमाए धमाएगा, परिवार का पालन पोषण करेगा, परिवार को चलाएगा। लड़की है तो भाई उस शादी करके चली जाएगी, किसी को दूसरे घर जाएगी, वहां पर चूल्हा चौका बर्तन करेगी, यही सब करेगी। इसको इस प्रकार से सोचते हैं। लड़कियों को हम लोग पढ़ने के मौके नहीं देते, बल्कि लड़के जो होते हैं वो कोटा जा रहे हैं, राजस्थान जा रहे हैं, कहीं कहीं कोचिंग कर रहे हैं, ठीक है। लड़कियों की अगर आप देखो भाई कई बार जल्दी शादी कर देते हैं, उसको पढ़ने का अवसर नहीं मिलता, लेकिन लड़कियों को कई बार हम पढ़ाते रहते हैं। अगर कोई लड़की है तो उसके माँ बाप परिवार वाले हमेशा बता रहे हैं, अरे बच्ची कहीं पर जो लड़ बच्ची है, लड़की है, उससे हमेशा बोलते रहेंगे कहीं नाक मत कटवा देना, कहीं हमारी बेइज्जती ना हो जाए। जैसे लड़की कहीं उसको लगेगा कि जैसे बाहर चली जाएगी तो कोई लड़का लेकर के इसको भाग ही जाएगा, ठीक है, उसको बार बार समझाते हैं। लेकिन अगर किसी का लड़का होता है, लड़के को कोई नहीं समझाता, बेटा किसी को देखना मत, किसी के बहन बेटी को परेशान मत करना, छेड़खानी मत करना, माँ बाप उसको नहीं समझाते। लेकिन जो लड़की होती है, जो बच्ची होती है, उसको भी बार बार समझाते रहते हैं, उसको लेकर के बड़ी टेंशन माहौल में बेचारे बने रहते हैं। लेकिन उनका लड़का जाकर कहाँ आवार आवारा गर्दी कर रहा, कहाँ क्या कर रहा, उसको उनको कोई फिक्र नहीं रहती है। यानी क्या करें, एक प्रकार का हम लोग क्या करें, भेदभाव ही तो करें। अगर लड़का है तो भाई वो दिल्ली जा करके, राजस्थान कोटा जा करके और बेंगलोर में जा करके नौकरी कर रहा, पढ़ाई कर रहा। लेकिन लड़की है तो लड़की बोले नहीं नहीं तुमको कहीं नहीं जाना है, तुम यहीं लोकल कॉलेज से कहीं पर इधर उधर से पढ़ लो, वहीं काम कर लो, ये पर कहते हैं। लड़की है तो उसको पालन पोषण हमेशा सिखाते हैं, भाई घर घर के लोगों की कैसी देखभाल करनी है, जैसे भाई दादा की दवाई दे दो, कपड़े धो दो, इधर कर दो उधर कर दो, यही उसमें काम में लगा रहते हैं। यानी उसको पालन पोषण में या घर के कामों में उसको ज़्यादा लगा। भाई क्या है ये तो किसके आधार पर, जेंडर के आधार पर तो भेदभाव, यानी महिला और पुरुष के आधार पर तो सारा भेदभाव रहा। इसी को हम क्या बोलते हैं, जेंडरीकरण। यानी समाज जो है जो भेदभाव करता है एक महिला और पुरुष के आधार पर, हम उसको क्या बोलते हैं, जेंडर। भाई उसी के आधार पर तो भेदभाव रहा। भाई पुरुष है तो पुरुष के लिए, पुरुष के लिए अलग भेदभाव करे, उसको तुमने बता दिया तुम्हें जाकर तो बाहर कमाना है, धमाना है, परिवार को चलाना है, तुमको एक प्रकार से बोझा बन, बोझा उठाना है परिवार का, हम सोच लेते हैं। लड़की है तो उसको हम क्या सोच लेते हैं कि भाई घर में रहेगी, चूल्हा चौका बर्तन यही करेगी, ठीक है, ये जेंडर हम बोलते हैं। उसके बाद इसमें भाई जेंडर को लेकर के आंदोलन, यानी महिलाओं न, महिलाओं ने, ठीक है भाई, महिलाएं जो थी उनके साथ बहुत ज़्यादा भेदभाव होता था, ठीक है, इसलिए महिलाओं ने क्या किया आंदोलन, उसको हम क्या बोलते हैं, फेमिनिज्म या नारीवाद बोलते हैं। एक वर्ड यहाँ पर आपको मिलने को मिलेगा ये बुक में, लिख भी लेना मेरी तरफ से, नारीवाद। नारीवाद एक प्रकार का क्या आंदोलन है। नारीवाद बताता है कि महिलाओं के साथ जो भेदभाव होता था, इसलिए महिलाओं ने भैया क्या आंदोलन कर दिया। महिलाओं को वोटिंग राइट तक नहीं थे, इंडिया की बात नहीं कर रहा हूँ, यूरोप यूरोप की बात करें, ठीक है, वहां पर नहीं थे, ठीक है, विदेशों में, ठीक है, महिलाओं को कोई आज़ादी वाजादी नहीं, वोट भी डालने का राइट नहीं था। महिलाओं ने क्या किया, आंदोलन कर दिया, इसको हम क्या बोलते हैं, फेमिनिज्म या नारीवाद। तो महिलाओं ने पुरुषों के बराबर इनको अधिकार मिले, पुरुषों के बराबर इनको माना जाए, या पुरुषों के बराबर इनको सैलरी मिले, पुरुषों के बराबर इनको काम करने की आज़ादी या स्वतंत्रता मिले, इसलिए महिलाओं ने आंदोलन किया, जिसको हम क्या बोलते हैं, नारीवाद आंदोलन। यानी महिलाओं ने अपने अधिकारों के लिए जो लड़ाई लड़ी है उसको हम नारीवाद बोलते हैं। और नारीवाद क्या एक प्रकार का आंदोलन है जो महिलाओं की बराबरी की बात करता है, ताकि महिलाएं भी पुरुष के बराबर मानी जाएं। अगला जो आ गया इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है एल जी बी क्यू टी, ये जो लिखा है L G B T Q, इसको मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। जैसे मैं बताऊँ, जैसे आप सबको पता होगा कि एक मोस्टली इसमें जैसे हम गे ओ की बात करेंगे, जैसे मान लो कोई लड़का लड़की है, तो भाई सबको पता है कि लड़की सेक्स के आधार पे या लड़के सेक्स के आधार पे आपने तो कह दिया भाई लड़का लड़की, तो जैसे आप लोग देखा कि जैसे ना तो लड़का है ना तो लड़की है, ठीक, उसको हम क्या बोलते हैं, गे बोला जाता है, ठीक है। दूसरा एक वर्ड आता है इसमें लेस्बियन। लेस्बियन का मतलब होता है कि जो जो लड़की है, लड़की की इच्छा जो है लड़कियों में रहती है। जब कोई लड़की अगर लड़की की तरफ आकर्षित, ध्यान सुना मैं क्या बोला, कोई लड़की अगर लड़की की तरफ आकर्षित होती है तो इसको हम क्या बोलते हैं, लेस्बियन। क्या बोला जाता है इसको, लेस्बियन बोला जाता है। अगर कोई सेम सेक्स के आधार पर आकर्षित होना, देखो हमारे समाज में माना जाता है भैया कि एक लड़की है तो लड़के से साथ उसकी शादी होगी और लड़का है उसकी शादी लड़के, यानी हम क्या करते हैं जेंडर के आधार पे, जेंडर ये यानी लड़के लड़की की शादी नहीं होती, लड़की की लड़की की शादी। अगर किसी लड़के का इंटरेस्ट कि किसी लड़के में तो क्या भाई गे बोल देंगे और काफ़ी शब्द बोलते हैं, आप सबके एरिया में बोला जाता होगा, आप सब काफ़ी अच्छे से जानते हैं। तो आप प्रेजेंट टाइम में तुम सुनते भी होगे ना, अखबार अखबार में बहुत छप के आता है, फलानी लड़की है वो अपनी फ्रेंड को सहेली को बता रही कि मैं उसी से शादी कर लूँगा, इसको क्या बोलते हैं, यानी जब महिलाओं का इंटरेस्ट महिलाओं में होता है उनको क्या बोलते हैं, लेस्बियन बोलते हैं। ये किसको बोलते हैं, लड़के की जो इंटरेस्ट है यानी जो लड़का है उसमें किसको बोलते हैं, जब लड़के का इंटरेस्ट लड़के में, उसको हम क्या बोलते हैं, गे बोलते हैं। उसी के आधार पे और भी होता है, ना तो लड़का है ना तो लड़की है, उसको भी कह सकते हैं, इसमें भी एक आता है। एलजीबीटी के पूरा ग्रुप है, ठीक है। जैसे लड़का, जैसे एक लड़का है, जैसे एग्जांपल में देते तो जैसे लड़का है तो लड़का लड़की के तरफ भी आकर्षित हो रहा है, लड़के के तरफ भी आकर्षित हो रहा है, यानी दोनों तरफ से आकर्षित हो रहा है, ये भी एक प्रकार की होता है। तो इस प्रकार का पूरा ट्रांसजेंडर, ना तो लड़का है ना तो लड़की, इसको हम क्या बोलते हैं, ट्रांसजेंडर बोलते हैं। तो ये पूरा ग्रुप है, आपकी बुक में मिल जाएगा। मूलतः जो थ्योरी है मैंने आपको जरूर बता दिया, यानी महिला और पुरुष बिल्कुल नहीं है, और बाकी जो लेस्बियन कह सकते हो, गे कह सकते हो, ट्रांसजेंडर कह सकते हो, जैसे समलैंगिक, हम इसको हिंदी में एक वर्ड आता है समलैंगिक, यानी अपने समान लिंग की पर आकर्षित, जैसे लड़का तो लड़के की ओर आकर्षित हो रहा है, लड़की है तो लड़की की ओर आकर्षित है, इसको हम क्या बोलते हैं समलैंगिक, यानी समान लिंग के वाले पर आकर्षित होना, ठीक है। उसे जैसे मैंने बोला कि लड़की लड़की पर आकर्षित, लड़की एक लड़की है और लड़की की ओर आकर्षित हो, उसको हम क्या बोलते हैं, लेस्बियन बोला जाता है, ठीक है। हिंदी में इसको क्या बोला जाता है मूलतः मुझे पता नहीं, नहीं तो अगर मैं चेक करके अभी बुक में बता देता इस लोग क्या बोलते हैं लोग, ठीक है। और जैसे लड़का गे होता है, इस प्रकार की चीज़ें होती है। तो ये भी थोड़ा इंपॉर्टेंट हो सकता है, शायद एक दो बार मैंने देखा था एग्जाम में आ चुका है, इसको देख करके जरूर जाना, ठीक है। नेक्स्ट चैप्टर बारहवां चैप्टर है, मजदूर और किसान। भैया मजदूर और किसानों की अगर हम बात करें, जब हमारा देश गुलाम था तो भाई मजदूरों और किसानों का बहुत ज़्यादा शोषण होता था। इतना ज़्यादा अंग्रेजों ने शोषण कर दिया, दमन कर दिया कि मजदूरों और किसानों ने क्या कर दिया, क्रांति कर दी, आंदोलन कर दिया। तो मजदूर और किसानों ने कह सकते जब औपनिवेशिक काल यानी अंग्रेजों का जो समय था, अंग्रेज सबको पता कि अंग्रेज शोषण करता था हमारे लोगों का, ठीक है। तो अंग्रेज जो शोषण करते थे, जो दमन करते थे, उस शोषण और दमन को कह सकते हो कि मजदूर आंदोलन के रूप में जो मजदूरों का दमन शोषण हुआ और मजदूरों ने जो क्रांति की उसको मजदूर आंदोलन, और किसानों का जो बहुत ज़्यादा शोषण हो सकता है, आप सबको पता कि जो अंग्रेज थे वो बहुत ज़्यादा राजस्व या रेवेन्यू कलेक्ट करते थे या किसानों से बहुत ज़्यादा कर वसूल करते थे, और किसान इससे क्या हुए, धीरे धीरे भाई किसान के पास कुछ नहीं बता, किसान अपना खेत ही छोड़ करके भाग जाता था। तो किसानों ने भी एक प्रकार से कह सकते हैं जो विद्रोह कर दिया उसी को हम क्या बोलते हैं, किसान आंदोलन।
तो किसान आंदोलन कई प्रकार के हमारे देश में किसान आंदोलन, जैसे छोटे या गरीब किसानों के भी आंदोलन, जो छोटे छोटे किसान होते हैं इन्होंने भी आंदोलन किया, अमीर किसान या बड़े किसानों ने भी कई प्रकार के हमारे बड़े आंदोलन भी। तो मजदूरों और किसानों ने जो आंदोलन किया खास तौर से अंग्रेजी काल में, तो मजदूरों का बहुत ज़्यादा शोषण होता था, मजदूरों ने आंदोलन कर दिया। किसानों का भी अंग्रेज क्या करते, बहुत ज़्यादा शोषण करते थे। तो किसानों और मजदूरों ने दोनों प्रकार के जो किया है, इनके खिलाफ जो शोषण था, शोषण ना हो या शोषण के विरुद्ध उन्होंने आवाज़ उठाई, उसी उन्हीं आंदोलन की बात कर रहे हैं, ठीक है। क्या चैप्टर नंबर तेरहवां, धर्मनिरपेक्षता होती है कि धर्मनिरपेक्ष होना, ठीक है, यानी किसी प्रकार का भेदभाव ना करना। आप सबको पता कि हमारा देश क्या है, एक धर्मनिरपेक्ष देश है। यानी आप सबको पता कि हमारे देश में हिंदू भी हैं, मुसलमान भी हैं, जैन भी हैं, सिख भी हैं, पारसी भी हैं, ईसाई भी हैं, यानी बहुत सारे धर्म हमारे देश में रहते हैं, लेकिन हमारे देश का कोई भी धर्म नहीं, यानी हर धर्म के लोग, धर्म के लोगों को हमारे देश में संविधान में क्या बराबर माना गया, इसको धर्मनिरपेक्ष। जैसे कोई आदमी हो तो हिंदू हो मुसलमान, जैसे मान लो कोई हिंदू आदमी है तो मुसलमान है, सिख है, जैन है, पारसी है, उनमें किसी प्रकार का भेदभाव नहीं कर, करता है, तो हम उसको क्या बोलेंगे, भाई ये आदमी जो धर्मनिरपेक्ष है, यानी किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं करता है, धर्मनिरपेक्ष हम उसको बोलते हैं, ठीक है। तो कह सकते हो कि धर्मनिरपेक्षता, धर्मनिरपेक्षता क्या होती है, संविधान में भी हमारा संविधान भी, हमारा देश भी धर्मनिरपेक्ष है। जैसे मैंने बताया कि हमारे देश में हिंदू भी हैं, मुसलमान भी हैं, सिख भी हैं, जैन भी है, पारसी भी, ईसाई भी हैं, लेकिन हमारे देश, देश में किसी धर्म को राजकीय धर्म नहीं बनाया गया, राज, देश का धर्म नहीं है, सभी धर्मों को बराबर दिया गया। हर व्यक्ति अपने धर्म का प्रचार कर सकता है, प्रसार कर सकता है, अपने धर्म को आगे बढ़ा सकता है। कोई व्यक्ति भी किसी धर्म को मान सकता है, जैसे कोई हिंदू है तो वही किसी भी धर्म को मान सकता है। मूलतः जैसे अन्य, जैसे मान, जैसे मुस्लिम है वो किसी हिंदू धर्म को भी मान सकता है, या जैसे कोई हिंदू है तो अपने धर्म का प्रचार करे, मुस्लिम अपने धर्म का प्रचार करे, सिख है, जैन है, पारसी, ईसाई है, ये सभी लोग अपने धर्म का प्रचार कर सकते हैं। तो धर्मनिरपेक्षता का मतलब होता है कि जब हम किसी भी धर्म में भेदभाव नहीं करते हैं, हमारे संविधान में हमारा देश भी क्या है, एक धर्मनिरपेक्ष देश है। हमारे देश का कोई धर्म नहीं है, बल्कि हमारा जो देश है सभी धर्मों को समान मानता है। और हमारे देश में धर्म के आधार पर यानी रिलीजन के आधार पर किसी प्रकार का क्या होता है भैया, भेदभाव नहीं किया जाता है, ऊंचा नीचा नहीं किया जाता कि भाई हिंदू है तो हिंदू का, हिंदू का सपोर्ट किया जाएगा, या मुसलमान है मुसलमान का सपोर्ट करेंगे, सिख जैन पारसी है, धार्मिक आधार पर किसी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाता। हमारे देश में सभी धर्मों को समान माना जाता है। अगर नौकरी मिलेगी तो भाई किसी सबको मिलेगी, चाहे हिंदू होगा, चाहे मुसलमान होगा, जैन होगा, सिख होगा, पारसी होगा। सरकार की कोई योजना होती तो सबको उसका लाभ मिलता। जैसे आप सबने देखा सिलेंडर बट रहे थे उज्ज्वला योजना में, या अगर देखो शौचालय बन रहे हैं, कॉलोनी बनती है, या प्रधानमंत्री की कोई योजना है, हमारी राज्य सरकारों की कोई योजना होती है, सभी योजनाएं सभी को मिलती है ना, किसी प्रकार का भेदभाव नहीं होता ना भाई धर्म के आधार पर, भाई मुसलमानों को नहीं मिलेगा या जैनों को नहीं मिलेगा, या सिखों को नहीं मिलेगा, या हिंदू को नहीं मिलेगा, इस प्रकार का कोई नहीं बोलता ना। सभी कोई भी कानून या नीति बनती है या कुछ भी बनता सरकार के जरिए कोई योजना चलती है, भाई सबको मिलता है ना, किसी प्रकार का उसमें भेदभाव थोड़ी किया जाता है। कोई हिंदू है, कोई जैन है, पारसी, सिख है, सबको मिलता है सरकार की कोई भी योजना। सरकार भी किसी प्रकार का भेदभाव नहीं, कोई नौकरी निकलती है तो उसमें कहीं लिखा रहता है भाई ये जाति के लोग, ये धर्म के लोग अप्लाई करेंगे, ऐसा कहीं भी नहीं है। यानी सबको समान अवसर है, शिक्षा हो, स्वास्थ्य हो या न्याय हो, सभी में कोई कोई उसमें किसी प्रकार के धर्म के आधार पर क्या होता है, भेदभाव नहीं किया जाता। इसी को हम क्या बोलते हैं, धर्मनिरपेक्ष होना का मतलब सभी धर्मों को समान मानना या बराबरी का अधिकार देना, ठीक है, ठीक है। तो सांप्रदायिकता क्या होती है, एक प्रकार की विचारधारा है, एक प्रकार की अप्रोच है। जैसे मैं बताऊं, जैसे मान लो मैं हिंदू हूं, ठीक है, तो मुझे लगता है कि भैया जो मुसलमान है वह मेरे अधिकारों का हनन कर रहा है, या यानी एक धर्म का आदमी जब दूसरे धर्म के आदमी को अपना विरोधी मानता है या अपने अधिकारों या अपने मूल्यों में उसके हस्तक्षेप में, जैसे मान लो कि एग्जाम्पल मैं बताऊं, जैसे मान लो तुम सबने देखा कि दो कोई भाई होता है, जैसे मान लो तुम दो भाई हो तो तुमको लगता होगा कि भैया हमारा जो, अगर मैं अकेला होता तो सारा खेत मेरा हो जाता, सारा घर बार मेरा हो जाता, लोग मानते हैं ना। तो ये धर्म निरपेक्ष सॉरी सांप्रदायिकता का मतलब होता है कि जब हम जिस धर्म के हम लोग हैं, हम दूसरे धर्म को क्या मानते हैं, अपना विरोधी मानते हैं। क्या मानते हैं, अपना विरोधी मानते हैं। और धर्म निरपेक्षता एक प्रकार की बताती है कि हम दूसरे धर्म को एक्सेप्ट नहीं कर सकते हैं। धर्म सॉरी क्या मैं हेलो हाँ देखिएगा, सांप्रदायिकता की बात करें, सॉरी भाई, ठीक है, चौदहवें चैप्टर में देखिएगा क्या सांप्रदायिकता, ठीक है। सांप्रदायिकता का मतलब वही होता कि यानी जैसे कोई, मैंने बोला नहीं, जैसे कोई हिंदू है तो मुसलमान या मुस्लिम को मानता है कि मेरे अधिकारों का ये हनन कर रहा है, या जो मुझे अधिकार मिलने चाहिए थे उसको अधिकार मिल रहे हैं। यानी जब एक धर्म का आदमी दूसरे धर्म के आदमी को अपना विरोधी मान लेता है, क्या मान लेता है, अपना विरोधी मान लेता है। जब दो धर्म की मान्यताएं आपस में टकराती हैं, हम इसको क्या बोलते हैं, सांप्रदायिकता बोलते हैं। आज तुम सबने टीवी में देखा होगा ना, लोग बोलते नहीं सांप्रदायिकता बढ़ रही है। आप टीवी खोलोगे, जितना भी विपक्ष के लोग हैं, कांग्रेस का आदमी है, अन्य पार्टियों के लोग हैं, लोग बोलते नहीं जब से भाजपा की सरकार आई है तब से देश में सांप्रदायिकता बढ़ रही है, मुसलमानों के खिलाफ हमले ज़्यादा हो गए हैं, लोग बोलते हैं ना। तो ये इसको हम क्या बोलते हैं, सांप्रदायिकता। यानी जब एक धर्म का आदमी दूसरे धर्म के आदमी को अपना विरोधी मान लेता है या अपने अधिकारों का मानता है कि मेरे अधिकारों का हनन कर रहा, हनन का मतलब जो मुझे अधिकार मिलने चाहिए थे, जो वो सारे मिले, उसको भी क्यों मिल रहे हैं, उसको बराबरी का क्यों मिल रहा है, उसको नहीं मिलना चाहिए था। यानी एक रिलीजन का आदमी दूसरे को क्या मानता है, अपना विरोधी मानता है। यानी जब दो धर्मों में टकराव हो किसी प्रकार का, यानी जब दो रिलीजन है, जब दो रिलीजन में क्या टकराव होता है उसको क्या हम बोलते हैं, सांप्रदायिकता बढ़ रही है। लोग तुम सबने टीवी में सुना होगा ना, चिल्लाते नहीं रहते, विपक्ष के लोग हैं टीवी में चिल्लाते हैं ये सांप्रदायिकता भारत में बढ़ी, सांप्रदायिकता बढ़ी, सांप्रदायिकता बढ़ी। सांप्रदायिकता बढ़ी का मतलब क्या, यानी हिंदू और मुसलमान हो या हिंदू सिख हो या हिंदू कोई जैन हो, यानी इन धर्मों में आपस में टकराव बढ़ रहे हैं, आपस में झगड़े बढ़ रहे हैं, आपस में लड़ाइयाँ बढ़ रही हैं, आपस में मनमुटाव बढ़ रहा है। इसको हम क्या बोलते हैं, सांप्रदायिकता। यानी एक आदमी दूसरे आदमी को फूटी आंख भी नहीं सुहा रहा है, यानी हिंदू है तो मुसलमान को पसंद नहीं कर रहा, मुसलमान है तो हिंदू को पसंद नहीं कर रहा है, यानी आपस में टकराव की स्थिति बनी हुई है। उसी प्रकार से जैसे सिख है तो जैन को पसंद नहीं कर रहा, जैन है तो ईसाई को पसंद नहीं कर रहा, इसको हम क्या बोलते हैं, सांप्रदायिकता। यानी सांप्रदायिकता बेसिकली ये होती है कि एक रिलीजन का आदमी दूसरे रिलीजन को अपना क्या मानता है, कट्टरतामय दुश्मन। यानी कट्टरता का जब भेद, कट्टरता जब आती है किसी रिलीजन में, वहां आप कह सकते हैं सांप्रदायिकता बढ़े। यानी हम दूसरे धर्म को या दूसरे धर्म के आदमी को किसी प्रकार का अधिकार नहीं देना चाहते हैं, किसी प्रकार को उसको राइट नहीं देना चाहते हैं, बल्कि उसको एक प्रकार से कहते हैं भैया गुलाम बना करके रखना चाहते हैं। सांप्रदायिकता बताती है कि दो धर्म में जो टकराव है उसकी स्थिति क्या बनी हुई है। ये दो धर्म के लोग जो आपस में टकराते हैं, जैसे तलवार आपस में टकराती है, उस जब दो धर्म के, जैसे तो एक बात बताऊं, जैसे मान लो कहीं पर भाई झगड़ा हो गया, लड़ाई झगड़ा हो गया, तुम सबने सुना होगा ना कि दो संप्रदाय में झगड़ा, जैसे एक हिंदू संप्रदाय था, दूसरा मुस्लिम संप्रदाय था, तो टीवी में जो लोग बोलेंगे बोलेंगे भाई सांप्रदायिकता बढ़ रही है। सांप्रदायिकता क्या बढ़ रही है, कहने का मतलब कि दो धर्म, दो, दो धर्म, दो रिलीजन है, जैसे एक रिलीजन हिंदू है, एक मुस्लिम है, या मान लो हिंदू है, जैसे मान लो ईसाई है और मुसलमान है, तो इनमें कहीं पर अगर विवाद हो गया, कहीं पर झगड़ा हो गया, तो क्या बोला है, सांप्रदायिकता बढ़े। इसको हम क्या बोलते हैं, सांप्रदायिकता बोलते हैं, ठीक है। तो यही मूलतः सांप्रदायिकता यही होती है कि जब दो धर्म में आपस में टकराव बढ़ जाए, आपस में विवाद बढ़ जाए, या एक धर्म के लोग दूसरे धर्म को नहीं या उनको एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं कि वे भी हो, होना चाहिए, बल्कि ये तो होना नहीं चाहिए, बल्कि ये तो हमारे अधिकारों का हनन कर रहा है, ये तो सही नहीं है, इनको देश से निकाल दो, इस प्रकार की जो मानसिकता होती है इसको क्या बोलते हैं, सांप्रदायिकता, ठीक है। हेलो हेलो, नंबर पंद्रह, दल और दलीय व्यवस्था। तो सबसे राजनीतिक दलों का वर्गीकरण, तो भैया भारत में राजनीतिक दल कौन कौन से, किस प्रकार का वर्गीकरण, एक तो होता है राष्ट्रीय पार्टी, नेशनल पार्टी। अभी सबने, अगर आप लोग दिल्ली के होंगे आपको पता होगा बीच में जो केजरीवाल की पार्टी है नेशनल पार्टी बन गई है। कुछ पार्टियां ऐसी होती है जो नेशनल पार्टी होती है। नेशनल पार्टी कौन कौन से है, ध्यान सुनना, बीजेपी राष्ट्रीय पार्टी है, कांग्रेस राष्ट्रीय पार्टी है, मायावती की जो पार्टी है बहुजन समाज पार्टी राष्ट्रीय पार्टी है, केजरीवाल की पार्टी जो है आम आदमी पार्टी राष्ट्रीय पार्टी है, ठीक है। ऐसी जैसे अगर आप देखोगे और भी कुछ पार्टी हैं देश में हमारे जो राष्ट्रीय पार्टियां हैं, वैसे पाँच छः पार्टियां जो हैं, ठीक है, पहले ज़्यादा हो गई थी, बीच में कुछ पार्टियों से ले लिया गया। एक होता है क्षेत्रीय पार्टियां, अलग अलग राज्यों में जो, जैसे क्षेत्रीय पार्टी की बात करूं, जैसे समाजवादी पार्टी यूपी में क्षेत्रीय पार्टी है, लालू की पार्टी है एक क्षेत्रीय पार्टी है, बिहार में जो है नीतीश कुमार की पार्टी है एक क्षेत्रीय पार्टी है। उसी प्रकार से अगर आप किसी और राज्य में जाएं, जैसे हरियाणा में जाओगे तो यहाँ पर जैसे कोई I N L D है, ठीक है, या दुष्यंत चौटाला की जो पार्टी है वो क्षेत्रीय पार्टी है। और भी कई राज्यों में जाएंगे तो वहाँ पर आपको क्षेत्रीय पार्टी मिल जाएगी, ठीक है। अलग अलग राज्यों में बोलिए।
जैसे सर टी
दो प्रकार की पार्टियां होती है, एक तो राष्ट्रीय पार्टी होती है, दूसरा क्षेत्रीय। राष्ट्रीय पार्टी में जैसे बीजेपी है, कांग्रेस है, आम आदमी पार्टी है, बहुजन समाजवादी पार्टी, इस प्रकार की पार्टियां हैं। क्षेत्रीय पार्टियों में अगर आप देखेंगे तो जैसे अखिलेश यादव की समाजवादी पार्टी है, मुलायम सिंह यादव सॉरी अखिलेश यादव की समाजवादी पार्टी है, लालू यादव की देखोगे तो वहाँ पर आरजेडी है, राष्ट्रीय जनता दल है, नीतीश कुमार की जेडीयू है, ममता बनर्जी की टीएमसी तृणमूल कांग्रेस है, ठीक है। उसी प्रकार से अगर आप साउथ में जाएंगे तो वहाँ पर एसआईआर कांग्रेस है, ठीक है, जो चलती है, जो आंध्र प्रदेश में जगन मोहन रेड्डी की पार्टी है। उसी प्रकार से अगर आप देखेंगे दक्षिण में तमिलनाडु में जाओगे तो वहाँ पर डीएमके है, एआईडीएमके क्षेत्रीय पार्टियाँ हैं। तो ये क्या है, क्षेत्र, राष्ट्रीय और क्षेत्रीय पार्टी होती हैं, ठीक है। इसमें जो इम्पोर्टेंट है 15.3, राज्यों में दलीय व्यवस्था, इसको मैं थोड़ा बता देता हूँ। देखो आप सबको पता हो कि जब देश आज़ाद हुआ था तो हमारे पूरे देश में सेंटर में भी कांग्रेस जीत करके आती थी और सभी राज्यों में कांग्रेस सरकार होती थी। अगर मैं बोलूं भैया हरियाणा हो, दिल्ली हो, पंजाब हो, राजस्थान, पूरे देश में जितने स्टेट हैं सभी स्टेट में कांग्रेस होती थी और केंद्र में कांग्रेस थी। जब पहली बार देश आज़ाद हुआ, क्योंकि कांग्रेस का आज़ादी में क्या रहा, बहुत ज़्यादा योगदान रहा है आज़ादी की लड़ाई में, इसलिए जब देश आज़ाद हुआ, इलेक्शन हुए, तो कांग्रेस पार्टी केंद्र में आई और सभी राज्यों में कांग्रेस जीत करके आती है। लेकिन कांग्रेस तो जीत करके आती है, लेकिन धीरे धीरे क्या होता है, कांग्रेस की जो स्थिति होती है वह कमज़ोर हो जाती है, डामाडोल हो जाती है और कह सकती हूँ कि धीरे धीरे क्षेत्रीय दलों का जन्म होता है और बहुत सारे राज्यों में धीरे धीरे क्षेत्रीय दल आ जाते हैं और क्षेत्रीय दलों का वर्चस्व हो जाता है राज्यों में। उसी प्रकार से आप सबको पता कि कांग्रेस जो है वो लगभग 1950 से कह सकते हैं देश की आज़ादी से पहले कांग्रेस लगभग आप देखेंगे 77 तक कांग्रेस जीत करके आती है, हर चुनाव में कांग्रेस जीते। लेकिन 77 में क्या होता है, कांग्रेस हार जाती है। उसके बाद 80 में चुनाव होता है, फिर कांग्रेस जीत जाती है। उसके बाद अगर आप देखेंगे आ, कुछ समय बाद कांग्रेस रहती है। आप अगर आप देखते हैं कांग्रेस की जो स्थिति है थोड़ा डामाडोल हो जाती है। कई 10 साल देखा होगा मनमोहन सिंह की सरकार थी, उसके बाद फिर आप 10 साल देख रहे हैं नरेंद्र मोदी की सरकार है। तो क्या है, एक कांग्रेस पार्टी के पतन का काल है। कांग्रेस पार्टी का पतन का काल कब से माना जाता है, 67 से। जब से कह सकते हैं कि जब जवाहरलाल नेहरू की डेथ हुई, या कह सकते हैं कि जब से लाल बहादुर शास्त्री हटे और इंदिरा गांधी जब से संभाला, तब से माना जाता है कि कांग्रेस पार्टी का क्या यह एक प्रकार से हुआ। 77 में कांग्रेस हारी, 77 में कांग्रेस बड़े अंतर से चुनाव से हारती है और पहली बार गैर कांग्रेस सरकार बनती है। उसके बाद 89 में कांग्रेस हारती है और इस देश में अगर आप देखेंगे तो जनता दल की सरकार बनती है, ठीक है। उसी प्रकार से अगर आप देखेंगे 96 में, 97 में आकर के फिर कांग्रेस हारती है, वहाँ पर देखेंगे फिर बीजेपी अटल बिहारी की सरकार बनती है, ठीक है। उसके बाद देखेंगे 2014 में फिर बीजे सॉरी कांग्रेस हारती है और बीजेपी की सरकार बनती है और नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री। तो ये कांग्रेस का पतन का काल है। कब कब भैया कांग्रेस का पतन हुआ है, ठीक है। तो जब कह सकते नवासी से अगर आप देखेंगे तो हमारे देश में क्षेत्रीय दलों का काफ़ी प्रभाव हमें दिखाई देता है और यहाँ पर गठबंधन की राजनीति काफ़ी हावी रही। पहले कांग्रेस बहुत बलशाली थी, बहुत पावरफुल थी, सभी राज्यों में इसकी सरकार होती थी, केंद्र में होती थी, लेकिन धीरे धीरे कांग्रेस का पतन हुआ और कह सकते हैं कि राज्यों में क्षेत्रीय दल आए और क्षेत्रीय दलों के आने के बाद हमें क्या देखने को मिलता है कि नवा एट्टी नाइन के बाद देखेंगे तो केंद्र में भी देखोगे तो कई सारे गठबंधन के अलायंस की सरकारें बनती है कांग्रेस के पतन के बाद। अगर आप देखेंगे जैसे चंद्रशेखर,
सर दलियन
बोलिए।
हेलो।
बोलिए। राज्यों में दलीय व्यवस्था में बिखराव, दलीय व्यवस्था में बिखराव कब है? 89 से, यानी यहाँ पर गठबंधन के अगर आप देखोगे प्रेजेंट टाइम में देखो महाराष्ट्र में कई देखोगे बीजेपी के साथ वहाँ पर कोई दूसरी पार्टी है, बिहार में देखोगे तो भैया तीन तीन पार्टियों ने सरकार बना रखी है, उसी प्रकार के हरियाणा में अलायंस की सरकार है, उसी प्रकार से बिहार में, झारखंड में, कई सारे राज्यों में अलायंस की सरकारें चल रही हैं। तो ये क्या है, पहले यानी अब जो पहले पार्टियां बहुत मजबूत होती थी, जैसे कांग्रेस बहुत पावरफुल होती थी, लेकिन बाद में जब कांग्रेस का पतन हुआ तब बहुत सारी पार्टियां, अभी आप देखोगे हमारे देश में कितना नहीं पता नहीं कितनी पार्टी बन चुकी है। अब क्या यानी दलीय व्यवस्था में एक प्रकार से हमें बिखराव देखने को मिलता है एट्टी नाइन से। तो ये लगभग लगभग अगर आप देखेंगे तो पूरा चैप्टर जो है आपका कंप्लीट हो गया है। और इस मैं कह सकता हूँ पूरी बुक में BPSC 132 वाली जो बुक है मैंने सारी चीज़ें बताई, एक चैप्टर से लेकर के 15 चैप्टर इजी लैंग्वेज में बता रखी है और इजी वे में बता रखी है। अगर आप इस पूरी वीडियो को अगर आप पूरा देख लेते हैं तो मैं जरूर कह सकता हूँ कि आपका एग्जाम 100% अच्छा जाएगा और आप अच्छे से एग्जाम को लिख भी सकते हैं और आप अच्छे से एग्जाम को लिख करके आ भी सकते हैं, ठीक है।